Welcome back. हम आपके साथ आज स्टार्ट कर रहे हैं एक टॉपिक जिसका नाम है इन्वेस्टमेंट अकाउंट्स। ठीक है, तो आप अपने पास अपना रजिस्टर में हेडिंग लिखेंगे इन्वेस्टमेंट अकाउंट्स। ये आपकी किताब में <clears throat> चैप्टर नंबर नाइन है। This is chapter number nine. ये नाइन्थ चैप्टर है जो आपके लिए हम सबसे पहले स्टार्ट कर रहे हैं। <clears throat> इसके लिए अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थर्टीन भी अप्लाई होगा और हम अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थर्टीन के मुताबिक पढ़ेंगे। अभी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड क्या होते हैं और कैसे बनते हैं, ये सब बातें हम अलग डिस्कशन करेंगे। अभी अपने पास हम अपने टॉपिक के ऊपर आएंगे और टॉपिक को स्टार्ट करेंगे अपने पास। ठीक है, बीच में जहां जहां आवश्यकता पड़ेगी वहां पर हम एएस की डिस्कशन भी करेंगे। <clears throat> सबसे पहले बात आती है इन्वेस्टमेंट क्या होती है। आप बताइए, what do you mean by investment? आप क्या समझते हैं इन्वेस्टमेंट से? <clears throat> इन्वेस्टमेंट का मतलब है जहां पर हमारा कोई ऐसा एसेट है जो हमने अपने पास होल्ड कर रखा है, जिसका उद्देश्य क्या है, उसका उद्देश्य है टू अर्न इनकम, जिसके ऊपर हम कोई अर्न करना चाहते हैं इनकम, या जिसके ऊपर हम चाहते हैं कि इसकी मार्केट वैल्यू बढ़ जाए। It is called capital appreciation. इसका मतलब जब हम किसी एसेट को अपने पास इस दृष्टिकोण से होल्ड करते हैं कि ये मुझे कोई इनकम देगा या इसकी मार्केट में वैल्यू बढ़ेगी और मैं बेच के प्रॉफिट कमाऊंगा, दैट इज कॉल्ड इन्वेस्टमेंट। इस, इस वर्ड में जितना मैंने बोला इसमें एक छोटी सी कसर है, मैं उस कसर को भी ठीक करूंगा तो डेफिनेशन एग्जैक्टली ठीक बन जाएगी। <clears throat> मुझे फटाफट से ये बताओ, आपके फादर साहब ने बैंक में एफडी करवा रखी है, किस उद्देश्य से आपके पिताजी ने बैंक में एफडी करवाई है? What is the objective, why your father has invested in the bank? तो बादल ने कहा इंटरेस्ट, बिल्कुल ठीक, उनको इंटरेस्ट अर्न करना है। तो क्या आपके पापा का ऑब्जेक्टिव है to earn income on that asset? The answer is yes. इसका मतलब क्या बैंक में रखी हुई एफडी हमारी इन्वेस्टमेंट है? फटाफट से बताओ।
बैंक में रखी हुई एफडी पर हम इंटरेस्ट, ऑब्जेक्टिव क्या है? इंटरेस्ट अर्न करने का ऑब्जेक्टिव है। तो क्या ये हमारे पास इन्वेस्टमेंट हुई? The answer is yes. एक बच्चे ने कहा सेविंग्स बैंक ACCOUNT. मुझे फटाफट से ये बताओ, क्या सेविंग बैंक पर भी आपको इंटरेस्ट मिलता है? क्या आप सेविंग बैंक पर भी इंटरेस्ट अर्न करते हैं? स्वरन, विकास, सचिन, शुभम, बादल, सागर, सबने कहा। तो क्या सेविंग बैंक भी इंटरेस्ट अर्न होता है? तो क्या ये भी हमारा इन्वेस्टमेंट हुई? फटाफट से बताओ। हिमांशु ने कहा बहुत थोड़ा होता है। <clears throat> हर्ष ने कहा it is not in ordinary course of business. हर्ष आप थोड़ा आगे चले गए। <clears throat> तो विकास ने कहा हाँ यस, ये भी गलत जवाब। Saving bank is not your investment, क्योंकि सेविंग बैंक का ऑब्जेक्टिव क्या? इंटरेस्ट अर्न करना होता है। सिर्फ ये बताओ, ऑब्जेक्टिव वर्ड को तुमने ध्यान से सुना नहीं। मैंने ये नहीं कहा जिस पर भी इंटरेस्ट अर्न होता है मैंने कहा वो इन्वेस्टमेंट है, ऐसा मैंने नहीं कहा। जिस पर भी इंटरेस्ट अर्न होता है that does not mean कि हमारी इन्वेस्टमेंट है। सेविंग पर भी इंटरेस्ट अर्न होता है बट वो हमारी इन्वेस्टमेंट नहीं है, क्योंकि उसमें आपका ऑब्जेक्टिव ये नहीं है। सेविंग बैंक आप क्यों खुलवाते हैं बताओ जरा, आप सेविंग बैंक क्यों खुलाते हैं? आपका ऑब्जेक्टिव ये होता है कि आपने बैंकिंग करनी है, आपने पैसे लोगों को देने हैं, लोगों से पैसे लेने हैं, आपको बैंकिंग करनी है, तो बैंकिंग के लिए आपको ACCOUNT चाहिए। हाँ, उस पर ब्याज भी मिलता है बट वो आपका उद्देश्य नहीं था। उद्देश्य तो एफडी में था, जिसमें आपने कहा भाई साहब बैंक में पैसे फालतू पड़े हैं, क्या रखने हैं, कमाते हैं कुछ, वहां ऑब्जेक्टिव था। क्या आपको मेरी बात समझ में आती है? ऑब्जेक्टिव एक भावनाएं हैं, एसेट को अक्वायर करते वक्त भावना होती है, वो हमारे लिए क्या बन जाती है? That is basically the saving bank is not investment because not objective to earn interest. जहां पर आपको इंटरेस्ट अर्न नहीं करना। अच्छा, ये जो मैं लिख रहा हूं कि आपको लिखना है, आपने कुछ नहीं लिखना है, <clears throat> मैं अपने आप लिखवाऊंगा। Okay, do not worry about it. अच्छा, और बताइए किस किस के ऊपर आप अपने पास, एक बच्चे ने बिटकॉइन बोला था, शिवी ने बोला था क्रिप्टो करेंसी, तो मैं बिटकॉइन बोल देता हूं क्योंकि बिटकॉइन <clears throat> ज्यादा बच्चे सुनते हैं। मुझे बताओ क्या बिटकॉइन पर आपको ब्याज मिलता है? बिटकॉइन पर क्या आपको ब्याज मिलता है या डिविडेंड मिलता है? तो नहीं मिलता है, फिर क्यों होल्ड करते हो? तो वहां आपका ऑब्जेक्टिव होता है एप्रिसिएशन। वहां क्या होता है ऑब्जेक्टिव? Objective is Capital appreciation. Capital appreciation को हिंदी में क्या बोलेंगे? कैपिटल मतलब एसेट की वैल्यू, एसेट की वैल्यू, एप्रिशिएट मतलब इंक्रीज होना। <clears throat> ये आपका ऑब्जेक्टिव है कि उसकी वैल्यू इंक्रीज हो। तो क्या ये भी आपकी इन्वेस्टमेंट है? द आंसर इज यस, ये भी आपकी इन्वेस्टमेंट है। अब मैं आपको एक और बात बताता हूं। तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि इन्वेस्टमेंट की डेफिनेशन में सबसे पहले वो एक एसेट होना चाहिए? फटाफट से बताओ। हाँ, इन्वेस्टमेंट कोई एसेट है, कोई लायबिलिटी नहीं, कोई एसेट है। दूसरी बात मैंने कहा जिसका, जिसका ऑब्जेक्टिव क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या होना चाहिए? टू अर्न इनकम। जब मैं इनकम बोलता हूं तो बताओ इनकम में वो इनकम कौन सी हो सकती है? वो इनकम इंटरेस्ट की हो सकती है, वो इनकम डिविडेंड की हो सकती है, वो इनकम रेंट की हो सकती है। <clears throat> यानी हमारा ऑब्जेक्टिव क्या होगा? To earn income. क्या मैं अपने पास वर्ड इंटरेस्ट बोल रहा हूं? नहीं, मैंने कहा कोई भी इनकम हो सकती है जिसमें हमारे पास ये ऑब्जेक्टिव है। या फॉर कैपिटल एप्रिसिएशन, इसका मतलब ये हो गया जिसका ऑब्जेक्टिव है वैल्यू जिसकी बढ़े, हमने इसलिए होल्ड कर रखा है जिसकी वैल्यू बढ़े। अगर मैं इन दो को ही इन्वेस्टमेंट बोल दूं तो एक समस्या हो जाएगी। जानना चाहोगे क्या समस्या हो जाएगी? अगर मैं इन दो बातों से ही इन्वेस्टमेंट बोल दूं तो एक समस्या हो जाएगी। जैसे मेरे पास स्टॉक पड़ा हुआ है, फटाफट से बताओ मैंने स्टॉक क्यों रखा हुआ है? मैंने कोई सामान वर्ड बेचने के लिए रखा हुआ है। <clears throat> बताइए। तो भाई हमारा स्टॉक किसी भी चीज का स्टॉक हो सकता है। मेरे पास कैलकुलेटर्स का स्टॉक रखा हुआ है। क्या स्टॉक के अंदर भी मैं इनकम अर्न करने का ऑब्जेक्टिव नहीं रखता? फटाफट से बताओ, क्या स्टॉक में भी मैं इनकम को अर्न करने का ऑब्जेक्टिव नहीं रखता? इसका मतलब यस। या मैं स्टॉक को भी नहीं रखता कि उसकी मार्केट में वैल्यू बढ़ जाएगी तो बेचूंगा, तो स्टॉक भी क्या बन गया? ये तो इन्वेस्टमेंट बन गया। फिर तो स्टॉक भी क्या बन गया? इन्वेस्टमेंट बन गया। फिर तो मुश्किल हो जाएगा। इसलिए आवश्यकता पड़ी एक थर्ड पॉइंट की, जिसमें हमने कह दिया which is not ordinary course of business. अच्छा, जो धंधा नहीं है, इसका मतलब ये धंधे में भी ये इनकम होती है, उसको एक्सक्लूड करवा दिया हमने। क्या आपको मेरी बात समझ में आती है? अब जैसे राघव ने कहा गोल्ड, तो ये बताओ गोल्ड मेरे लिए क्या है? इन्वेस्टमेंट। लेकिन जो गोल्ड की बिजनेस कर रहा है उसके लिए क्या है? उसके लिए इन्वेस्टमेंट नहीं है, उसका वो ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस है। क्या आपको मेरी बात समझ में आती है? इसका मतलब why this part is important which is not in ordinary course of business, कि ये अगर ये लाइन हटा देंगे, अगर खाली इतने से ही काम कर देंगे तो प्रॉब्लम हो जाएगी। तो हमारे पास ऐसी स्थिति में जो हमारे धंधे हैं वो भी इन्वेस्टमेंट बन जाएंगी। क्या आपको समझ में आती है? यही डेफिनेशन कहां लिखी हुई है? यही डेफिनेशन लिखी हुई है इन योर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 13। इनकी अकाउंटिंग को एएस 13 डील करता है। क्या बात समझ में आती है? नाउ <clears throat> आप मुझे इसमें और, और एग्जाम्पल दे दो ताकि आप अपनी प्रैक्टिस कर ले, रिलेट कर पाए उन चीजों को, ठीक है। <clears throat> तो एक बच्चे ने कहा सर गोल्ड बॉन्ड्स, तो फटाफट से बताओ गोल्ड बॉन्ड्स क्या है। <clears throat> वैसे अब आप मुझे सब इन्हीं के एग्जाम्पल देंगे तो मैं यहां पर लिखना शुरू कर देता हूं। तो गोल्ड बॉन्ड में भी आपका यही ऑब्जेक्टिव है, क्योंकि आपको अल्टीमेटली उसमें या तो ब्याज कमाना है या उसकी कैपिटल एप्रिशिएट करनी है। अमीषा थर्ड पॉइंट में यह लिखा है जो धंधे का नहीं है, क्योंकि जो धंधे का है उसमें भी तो आपका यही ऑब्जेक्टिव होता है टू अर्न इनकम। तो स्टॉक को एक्सक्लूड करवा दिया हमने, कहा stock should not be treated as investment. Okay, <clears throat> बच्चे ने कहा सर हमारे पास लैंड है, रियल एस्टेट है, बिल्कुल ठीक। एक बच्चे ने बोला है शेयर्स हैं, डिबेंचर्स की इन्वेस्टमेंट हैं, बॉन्ड्स हैं, क्या मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं, म्यूचुअल फंड्स हैं, ये भी सब हमारे पास क्या है, इन्वेस्टमेंट है। एक बात बताओ, एक शेयर ब्रोकर है जिसका काम ही शेयर खरीदना और बेचना है, क्या वो एएस 13 अप्लाई करेगा? प्लीज टेल मी। अमीषा, क्योंकि तुम्हारी इस पर क्वेरी थी, तुम बताओगे। एक शेयर ब्रोकर है जिसका काम ही यही है उस शेयर खरीदना और बेचना, क्या वो उसके लिए इन्वेस्टमेंट है? द आंसर इज नो, क्योंकि उसका वो धंधा है। बात समझ में आती है? उस पर यह अप्लाई नहीं होगा। लेकिन मेरे पे क्या अप्लाई होगा? मेरा धंधा बच्चों को पढ़ाने का है, तो मेरे केस के अंदर, अम, शेयर्स और डिबेंचर्स की इन्वेस्टमेंट, शेयर और डिबेंचर के एसेट को क्या बोलूंगा मैं? इन्वेस्टमेंट बोलूंगा। तो आई होप आपको बात समझ में आती है। और आपके जमाने के अंदर हमने बिटकॉइन तो फिर से बोल दिया, एक बच्चा बार बार बिटकॉइन जैसी चीजें बता रहा है। एक बच्चे ने कहा लाइफ इंश्योरेंस, बिल्कुल ठीक, लाइफ इंश्योरेंस भी इसमें आएगा, ध्यान देना, life insurance not medical insurance. Okay, एक बच्चे ने कहा एनएफटी भी क्या इसमें आएगा? The answer is yes, NFT भी आएंगे। एनएफटी के टोकन जो आजकल नया कॉन्सेप्ट आ गया, कॉन्सेप्ट क्या आ गया, नई नई चीजें आ रही हैं।
वेदांत एसआईपी इसके अंदर आ गए, म्यूचुअल फंड में एसआईपी भी आते हैं तो अलग से कुछ नहीं कर रहे हैं। हर्षा ने कहा क्या इन्वेस्टमेंट इन पार्टनरशिप फर्म भी हो सकती है? बिल्कुल, इन्वेस्टमेंट इन पार्टनरशिप फर्म भी हो सकती है। एक बच्चे ने कहा क्या इन्वेस्टमेंट इन फॉरेन करेंसी भी हो सकती है? The answer is yes, investment in foreign exchange भी हो सकती है। ध्यान रखना, डॉलर आप अगर ट्रे अपने पास बेचने खरीदने रखते हो तभी ऐसा होगा, वैसे ही आप अपने पास अमेरिका घूमने के लिए जा रहे हो तो नहीं होगा। राज अग्रवाल ने कहा पब्लिक प्रोविडेंट फंड, तो पीपीएफ पब्लिक प्रोविडेंट फंड या आपके पास इस तरह की कोई ईपीएफ अगर हो तो यहां पर आएगा। सौमित्रा ने कहा मेडिकल इंश्योरेंस के अंदर <clears throat> यहां पर क्यों नहीं लेकर आए? बताओ भाई। सौमित्रा ने कहा सर मेडिकल इंश्योरेंस, मैंने अपना मेडिकल इंश्योरेंस करवाया, वो इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं है? सौमित्रा, उसमें मेरा ऑब्जेक्टिव कोई ब्याज कमाने का नहीं है और मुझे कोई कैपिटल एप्रिसिएशन भी नहीं मिलनी है। नंबर दो, मेडिकल इंश्योरेंस का जो पैसा देते हो वो वापस आना ही नहीं है, यानी ज्यादा तो छोड़ो, जितना दिया वो भी लौट के नहीं आना। लेकिन प्रियांशु ने कहा लाइफ इंश्योरेंस फिर क्यों है? क्योंकि उसका पैसा लौट के आता है। बात समझ में आती है? वो आपकी इन्वेस्टमेंट होती है, वो ब्याज सहित बोनस सहित आता है उसके अंदर, इसलिए आपके पास लाइफ इंश्योरेंस में आता है, लेकिन इसमें नहीं आता। मुस्कान ईटीएफ भी इसके अंदर आ गए बेटा, म्यूचुअल फंड में आ गए, जो ईटीएफ होते हैं वो भी इसके अंदर आ गए। <clears throat> शुभम ने कहा मेरे पास एक घर है, क्या वो एसेट है? फटाफट से बताओ शुभम का। वो कहता है मेरे पास एक घर है, तो शुभम घर इन्वेस्टमेंट नहीं है, लेकिन तुमने घर रखा हुआ है इसलिए कि वो खाली पड़ा हुआ है या किराए पे चढ़ा रखा है, तो इसमें कवर होगा। क्या आप नाम जानना चाहते हो? <clears throat> तो सुनो, अब <clears throat> अब मैं आपसे एग्जाम के मुताबिक बात करूंगा। लैंड एंड बिल्डिंग क्या है आपको पता है? आज पहले अपने पास फिक्स्ड एसेट बोलते थे, आजकल उसे प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट बोलते हैं। <clears throat> पुराने जमाने में उसे फिक्स्ड एसेट बोलते थे, आजकल उसे हम क्या बोलते हैं? पीपीई बोलते हैं। पहले फिक्स्ड एसेट था, अब उसका नाम ये हो गया। मेरा सवाल आपसे यह है, लैंड एंड बिल्डिंग पीपीई है या इन्वेस्टमेंट है? फटाफट से बताओ। एग्जाम में लिखा हुआ है लैंड एंड बिल्डिंग, क्या माने भाई इतना ही लिखा हुआ है, ये है कि ये है। तो रिश्ता, युवा, गौरव, इन सब ने कहा पीपीई। क्यों भाई पीपीई? फटाफट से बताओ वाई पीपी। मनन ने कहा इन्वेस्टमेंट है <clears throat> और शिवी ने कहा इन्वेस्टमेंट अगर रेंट पे, शिवी एग्जाम में खाली ये लिखा हुआ है, क्या बोलोगे इसको? यू कांट से कि नहीं नहीं सर इसका ब्याज कुछ आ रहा है, एडिशनल इंफॉर्मेशन कुछ नहीं है। दिस इज माई पॉइंट कि ये बताओ ये क्या है। <clears throat> मुस्कान ने कहा हम एज्यूम कर लेंगे अपने पास, और इसके अलावा तन्या ने कहा कि इसको हम एसेट मान लेंगे अपने पास। तो सुन लो, अपने दिमाग की खिड़कियों को खोलो।
लैंड एंड बिल्डिंग अगर इन्वेस्टमेंट हो तो लैंड एंड बिल्डिंग नाम ही नहीं होता। ओ my God, land and building word अगर इन्वेस्टमेंट हो तो उसका नाम लैंड एंड बिल्डिंग हो ही नहीं सकता। मुझसे पूछो, बोलो शर्मा जी फिर उसका क्या नाम होगा? है तो लैंड एंड बिल्डिंग, लेकिन इन्वेस्टमेंट होगी तो उसका क्या नाम होगा? उसका नाम होगा immovable property. Then it is called immovable property, हम उसका नाम ये बोलते हैं। तो अब थोड़ा जूम आउट करो, एग्जाम में खाली ये लिखा हुआ है इमूवेबल प्रॉपर्टी, तो बताओ ये पीपीई है या इन्वेस्टमेंट है? <clears throat> खाली ये लिखा हुआ है, सिर्फ लिखा है इमूवेबल प्रॉपर्टी, तो इसका मतलब है ये क्या है? इन्वेस्टमेंट है। और एग्जाम में खाली लैंड एंड बिल्डिंग लिखा है तो ये क्या है? ये हमारे पास प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट है। तो क्या आप इस वर्ड में हैं दोनों लैंड एंड बिल्डिंग, आम भाषा में दोनों लैंड एंड बिल्डिंग हैं, लेकिन हमारी एग्जाम की भाषा में वर्ड लैंड एंड बिल्डिंग का मतलब होता है कि ये हमारे बिजनेस के लिए यूज हो रहा है, और वर्ड इमूवेबल प्रॉपर्टी का मतलब है कि ये हमारे इन्वेस्टमेंट के नजर से लिया गया है। ओके, तो देयरफॉर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब अब बारी आती है कि इंस्टीट्यूट आपको क्या पढ़वाना चाहता है। अच्छा, एक बच्चे ने बीच में पेंटिंग की बात भी करी थी, <clears throat> उसने कहा था पेंटिंग क्या इन्वेस्टमेंट है कि नहीं है। बताओ भाई, पेंटिंग्स, पेंटिंग क्या इन्वेस्टमेंट है कि नहीं है? जो पेंटिंग्स हम खरीद लेते हैं, <clears throat> घर में कैलेंडर टांगा है वो भी पेंटिंग है। हाँ, हरमीत कह रहा है लैंड एंड बिल्डिंग वाली बात समझ में नहीं आई। हरमीत <clears throat> प्रॉब्लम पता कहां है हरमीत? देखो, <clears throat> जनता कहे <clears throat> लैंड एंड बिल्डिंग, आप जनता नहीं हैं। सीए क्या कहे? लैंड एंड बिल्डिंग का मतलब है <clears throat> वो प्रॉपर्टी जो बिजनेस में यूज होती है। इसका मतलब ये नाम इसी के लिए यूज होगा। और इमूवेबल <clears throat> प्रॉपर्टी है वो भी लैंड एंड बिल्डिंग है, मींस वो प्रॉपर्टी जो इन्वेस्टमेंट है। ओके, इसका मतलब ये आप लैंड एंड बिल्डिंग वर्ड जब बोलते हैं तो हमेशा बिजनेस के लिए होती है, वर्ड इमूवेबल प्रॉपर्टी जब बोलते हैं तो हमेशा इन्वेस्टमेंट होती है। आम जनता उन दोनों को एक ही मानती है, तो हम कोई जनता थोड़ी ना है। इसका मतलब हर, हरमीत, आप अपने पास इन वर्ड्स को एग्जाम में यूज करते हो, तो इसलिए मैंने पूछा था ये क्या है, तो ये हमेशा बिजनेस के लिए है, इसलिए हमेशा पीपीई है, और ये हमेशा इन्वेस्टमेंट के लिए है तो हमेशा इन्वेस्टमेंट है। आई होप आपको बात समझ में आती है। पेंटिंग क्या है? <clears throat> पेंटिंग में अगर आपको ऑब्जेक्टिव टू अर्न इनकम या कैपिटल एप्रिसिएशन है तो ये इन्वेस्टमेंट है। ओके, मुझे ये बताओ, क्या, क्या आपको पता है बड़ी सारी ऐसी पेंटिंग्स भी होती हैं जिनकी कैपिटल एप्रिसिएशन होती है। हर पेंटिंग जो हमारे घर की दीवार पे टंगी हुई है वो पेंटिंग की मैं बात नहीं कर रहा, ऐसी भी कुछ पेंटिंग्स होती हैं जिनकी मार्केट में वैल्यू बढ़ती है। अब मेरे को पता नहीं है ऐसे ऐसे उन पेंटिंग्स के कौन कौन उनके डिजाइनर हैं जिन्होंने ऐसी ऐसी फोटोएं बना रखी हैं, उनकी फोटोएं। हमारे यहाँ पर भी एक एम एफ हुसैन हुआ करते थे, आ, मुस्कान ने कहा एक मोनालिसा है, एक स्टारी नाइट, सब मेरे को इतना पता भी नहीं है जो आप बता रहे हो। हाँ, आ, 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 अर्तिका ने कहा एक पिकासो की भी है, बिल्कुल ठीक। <clears throat> अब मेरे ख्याल से हम इससे ज्यादा बात नहीं। हाँ बिल्कुल, अरे यार ये आया ना आंसर। तो राघव ने कहा सर इतना मत्थापच्ची क्यों कर रहे हो, मजनू भाई भी एक जगह पे पेंटिंग बेच रहा था जिसमें वो किसी एक उसने बुला रखी है, बोली ऑक्शन लगा रखी थी वेल, फिल्म वेलकम के अंदर, वो पेंटिंग बेच रहा था अपने उसके अंदर, वो सामने बोली लगा रहे थे कि मैं इतने की पेंटिंग लूंगा, तो वो वाली पेंटिंग इन्वेस्टमेंट हो गई। बात समझ में आती है। और जो पेंटिंग अपने पास यूज कर रहे हैं घरों में कैलेंडर के रूप में, they are not investments. I hope आपको मेरी बात समझ में आती है। अब आप मुद्दे पर आओ और मुझसे पूछो, <clears throat> जो आप घर में टांगते हैं तो उन्हें उन they are not investment, not investment अगर आप डेकोरेशन के लिए यूज कर रहे हैं। <clears throat> अच्छा, अब बारी आती है आईसीएआई आपको इंटरमीडिएट में अकाउंटिंग समझाएगा ऑफ इन्वेस्टमेंट, लेकिन सारी इन्वेस्टमेंट नहीं, वो सिर्फ बताएगा जो इंटरेस्ट बियरिंग इन्वेस्टमेंट्स है, जिनमें आएंगे बॉन्ड और डिबेंचर्स में इन्वेस्टमेंट्स, आप ये पढ़ेंगे, तथा शेयर्स में अगर इन्वेस्टमेंट है तो ये पढ़ेंगे। क्या बाकी सब इन्वेस्टमेंट की चर्चा हमारे कोर्स से बाहर हो गई? इसका मतलब मैं आपको सिर्फ इन दो इन्वेस्टमेंट्स की बातें करूंगा।
अच्छा है या बुरा है? मैं आपको सारी इन्वेस्टमेंट के बारे में नहीं पढ़ाऊंगा, सिर्फ दो इन्वेस्टमेंट के बारे में। बादल कह रहा है अच्छा है, दो के बारे में ही बताओगे, सारों के बारे में बताते तो बड़ी दिक्कत हो जाती। <clears throat> करण कह रहा है बहुत बुरी बात है, सारा पढ़ाना चाहिए। गौरव भी कह रहा है सारा बढ़ाना चाहिए। नहीं, अगर तुमको मैं कहूं कि सागर का पानी मीठा है कि नमकीन, सारे सागर का पानी पी के बताओगे या एक चम्मच से भी बता लोगे? बताओ जरा, सारे सागर का पानी मीठा है कि नमकीन, क्या आपको पूरा सागर पीना पड़ेगा या एक चम्मच से भी बता सकते हो? एक चम्मच से भी बता सकते हो। इसीलिए हमारा इंस्टीट्यूट आपको सारी इन्वेस्टमेंट की बातें नहीं बताता, वो कहता है दो बता दी, एक ब्याज वाली एक शेयर वाली, इति इसी से आप समझ जाओगे। तो बाकी कोई चीजें जब सीए बन करके काम करोगे तो इन्हीं प्रिंसिपल्स का पालन करते हुए आप बाकी इन्वेस्टमेंट पर भी काम कर सकते हो। क्या आपको मेरी बात समझ में आती है? इसलिए हमारे कोर्स में सिर्फ दो का ये सैंपल था। इसका मतलब ये दो समझ लो तो बाकी जीवन में सीए बन के और भी अप्लाई कर लेंगे। तो आई होप इन दो को इसलिए समझना जरूरी है क्योंकि इसको मैं बाद में एक्स्ट्रापोलेट करके कहीं और भी अप्लाई कर सकता हूं। हाँ, स्टूडेंट एंगल से आपकी लॉटरी लग गई, आपको इतना ही पढ़ना है। अगर आप बंद दिमाग से सोचते हो तो बोलोगे यार ठीक है इतना ही पढ़ना है, बात खत्म, ओके। और अगर आप उसको सोचते हो अपने ओवरऑल डेवलपमेंट में, तो ये दो आपको बाकी चीजों का भी रास्ता दिखा देंगे। इन्हीं दो से आप बाकियों को भी समझ जाएंगे। आई होप आपको मेरी बात समझ में आ गई है। और मैं अब आपके साथ अपना चैप्टर स्टार्ट करने वाला हूं। अभी मैंने आपको अपने चैप्टर का सिर्फ और सिर्फ भूमिका बनाई है, अभी मैंने चैप्टर स्टार्ट नहीं किया। अभी तो मैंने बताया कि हम क्या पढ़ने वाले हैं, ओके। अब बारी आती है लिखें क्या, <clears throat> हमको लिखना भी तो है। तो मैंने जितनी चर्चा की आपके साथ, अब मैं इसे लिखवाऊंगा, लेकिन वही लिखवाऊंगा जो चर्चा आपके लिए एग्जाम के लिए भी रेलेवेंट है। मैं इसके प्रिंट आउट ले रहा हूं, इसलिए आपको दो मिनट लग रहे हैं, <clears throat> ठीक है ना। अब ये बोर्ड घूमकर आएगा तो मैं आपको लिखवाने के लिए, क्या आपने अपनी कॉपी पेंसिल तैयार रखी हुई है? चल भाई चल, जल्दी जल्दी चल। ये असल में बोर्ड ना स्कैन कर रहा है और स्कैन होगा तभी तो आपके पास पीडीएफ आएगा उसका। <clears throat> और हाँ, महिमा कह रहे हैं प्रिंट आउट कहां मिलेंगे? प्रिंट आउट बेटा एलएमएस पर मिलेंगे। हमारा जो भी कंटेंट शेयरिंग है वो सब एलएमएस पर है।
तो अब आप मेरे साथ साथ <clears throat> यहां लिखेंगे <clears throat> पॉइंट नंबर वन। हेडिंग तो आपने लिख लिया था, इन्वेस्टमेंट का हेडिंग आपने लिख दिया था। <clears throat> हाँ, अब आपने क्रिश रजिस्टर में लिखना है, तो मैं अब फर्स्ट पॉइंट से लिखवा रहा हूं, तो आप मेरे साथ साथ अब लिखेंगे भी। Okay, <clears throat> investments means assets which are held with objective to earn income or capital appreciation, और दूसरा which is not in ordinary course of business. Objective का क्या मतलब हुआ? <clears throat> हिंदी में लिखूं कि नहीं लिखूं? उद्देश्य, चलो छोड़ो। Objective means intention while acquiring asset. Asset को प्राप्त करते वक्त हमारी भावनाएं क्या थी? भावनाएं। एसेट को अक्वायर करते वक्त, अक्वायर मतलब क्या बोलेंगे? प्राप्त करना। ये आवाज कैसी आ रही है रवि? देखना आवाज कैसी है यहाँ पे। इधर आओ, इधर इधर इधर, जैसे कोई सांस ले रहा है। इधर खड़े हो जाओ।
अब रुके रहो तो मैं अपना काम करता हूँ। अब बंद हो गए। मैं तो डर गया, मैंने कहा कोई भूत भूत तो नहीं आ गया यहाँ पे। चलो देख लो, बाद में देखना फिर। इनकम कैन बी, बताना इनकम कैसे कैसे हो सकती है हमारे को। हाँ बताना जरा इनकम किस किस रूप में हो सकती है। Income can be in form of interest यानी ब्याज, in form of dividend, dividend मतलब एज शेयर होल्डर जो प्रॉफिट होता है, in form of rent, rent मतलब किराया। <clears throat> अनएबल मैंने कहाँ लिखा है? हाँ हनन, मैंने अनेबल तो कहीं लिखा ही नहीं है, वाइल अक्वायरिंग एसेट लिखा है which is not in ordinary course, ठीक है। और कैपिटल एप्रिसिएशन का क्या मतलब होता है? Capital appreciation means increase in value of asset, जो हमारा इसमें कवर हो जाता है, ठीक है। अब बारी आती है, ये तो हो गई डेफिनेशन। ये इन्वेस्टमेंट की डेफिनेशन मैंने कहां से पिक की है? <clears throat> ये आपके पास अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 13 में है। तो क्या लिखूं कि नहीं लिखूं कि अब अल्टीमेटली जो मैं बातें बता रहा हूं ये कहां से उठा रहा हूं मैं? ए एस 13 से उठा रहा हूं, बस समझ समझा रहा हूं साथ साथ में, ओके। ये इन्वेस्टमेंट है। अब बारी आती है इसके अंदर एग्जाम्पल्स की। तो अब मुझे बताइए सबसे पहले कोई इंटरेस्ट बियरिंग बॉन्ड्स या interest bearing investments in debentures, ठीक है। <clears throat> अच्छा और बताइए शेयर्स ऑफ कंपनीज। ये मैंने ना सबसे ऊपर पता क्यों लिखे हैं बताओ? ये सबसे पहले ऊपर क्यों लिखे हैं? क्योंकि यही आपके पास practically in exams relevant, relevant in exam, exam में यही तीन चीजें आपके लिए रेलेवेंट है। अब आप चौथे नंबर पे कुछ भी बताते जाओ, मुझे दिक्कत नहीं है। सागर ने कहा पब्लिक प्रोविडेंट फंड, एफडी, ठीक है। और कौन कौन से बताने? बिटकॉइन बताने हैं क्या? <clears throat> बिटकॉइन, एनएफटी, ठीक है, gold bonds, gold, gold bonds, silver भी हो सकता है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। म्यूचुअल फंड, <clears throat> म्यूचुअल फंड बहुत है मेरे ख्याल से, अब इतना जितना मर्जी लिखो। म्यूचुअल फंड में बच्चे ने पूछा एसआईपी भी हो सकता है, ईटीएफ भी हो सकता है, वगैरह वगैरह भी हो सकता है, मुझे वो चाहिए नहीं है। रिधिमा ने कहा लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी भी हो सकती है, वो भी हो सकती है। इतना बहुत है, ये आपके लिए बाकी फालतू नॉलेज के लिए था, एग्जाम के लिए रेलेवेंट नहीं था। ओके, तो मैं इससे ज्यादा अब आपके पास नहीं लिखता। हाँ, ये लिख देता हूं एक, <clears throat> land and building is not investment because word land and building is always used for business assets. Here, investment, sorry, immovable property is always investment, though it is land building. क्या आपको ये बात ध्यान रहेगी कि खाली लैंड एंड बिल्डिंग लिखा है तो इन्वेस्टमेंट नहीं है, क्योंकि वो बिजनेस एसेट मानते हैं हम लोग, और जो ये हमारे पास है उसमें ऐसा होगा। बिल डिस्काउंटिंग हमारे पास, बिल डिस्काउंटिंग मुस्कान इसमें नहीं आएगा। बिल डिस्काउंटिंग तो आपका एक वर्ब है, प्रोसेस है, वो एसेट ही नहीं है हमारे पास। और पीयूष ने कहा क्या रीट्स भी इन्वेस्टमेंट्स होती हैं? द आंसर इज यस। हालांकि पीयूष आप रीट्स के बारे में जानते हैं, इट्स वेरी गुड, बहुत कम लोगों को रीट्स के बारे में पता होता है। <clears throat> अच्छा, अब बारी आती है कि हम इसके अंदर नंबर दो पर अब पढ़ना क्या चाहते हैं। क्या हमने जितनी भी बारे बातें बताई क्या वो आपको समझ में यहां तक की आ गई? मैंने अपनी जो डिस्कशन करी थी उसको मैंने एक शॉर्ट में बता दिया, इतना आपके लिए चाहिए। <clears throat> तो अब सुनिए इसके अंदर जरा हमारे पास कि अब हमारा अगला पार्ट क्या है। इन्वेस्टमेंट जो है वो आगे कई तरह की हो सकती है। Investments can be quoted, unquoted. Quoted means whose value is available पब्लिकली मुझे फटाफट से बताओ <clears throat> गोल्ड का प्राइस क्या चल रहा है। इसके लिए कुछ नहीं करना है, गूगल करो, आपको गोल्ड का प्राइस पता चल जाएगा आज का। <clears throat> और अंकित ने कहा 5090, तो ये अच्छा, लेकिन राघव ने कहा 53,550, पीयूष ने कहा 5140। वो अलग-अलग जगह से आप देख रहे हैं ना, गूगल ने भी तो कई निकाल दिए कि आप अमेरिका की मार्केट से बता रहे हैं कि इंडिया की मार्केट से बता रहे हैं, सराफा बाजार बता रहे हैं, कौन सा बता रहे हैं, वो अलग-अलग है। लेकिन क्या आप ये बताओ, गोल्ड का प्राइस आप ढूंढ पा रहे हैं अपने पास गूगल से? The answer is yes. क्या पब्लिकली उसकी वैल्यू पता चल रही है? The answer is yes. इसे बोलते हैं कोटेड। क्या बोलते हैं इसको? कोटेड। कहीं ना कहीं कोट है, कोट मतलब उसका भाव लिखा हुआ है। मुझे बताओ रिलायंस इंडस्ट्रीज के शेयर का क्या प्राइस मुझे बता सकते हैं? रिलायंस इंडस्ट्रीज के शेयर का प्राइस बताओ। तो आप गूगल करो, लिखो share price of Reliance Industries, तो आपको एग्जैक्ट बता देगा वो। तान्या ने कहा 2651, तो शुभम ने कहा 2628। हालांकि मुझे समझ में नहीं आ रही है अलग अलग क्यों आ रहे हैं। आ, मुस्कान ने भी कहा 2628, राघव ने कहा 2628। हाँ, 2628 ज्यादा बच्चे बता रहे हैं, कुछ बच्चों ने बाकी अनुमान से बता दिया होगा। तो क्या 2628 2628 रुपए ये कोटेड है? The answer is yes. अब सारे बच्चे बताओ एल्डाइन के शेयर का प्राइस क्या आ रहा है गूगल पे। <clears throat> एल्डाइन के शेयर को लिखो share price of Aldine Ventures Private Limited, कि इसका बताओ कि इसका प्राइस क्या आ रहा है, तो मुझे पता चले कि इसका प्राइस क्या आ रहा है। सत्येंद्र कह रहे हैं सर ये तो दिख ही नहीं रहा, हिमांशु भी कह रहे हैं ये तो दिख ही नहीं रहा। जिसका प्राइस दिख नहीं रहा वो क्या है? अनकोटेड। ओके, वो हमारे लिए क्या हो गया? वो अनकोटेड हो गया, ये नहीं अनकोटेड चीजें आ गई। अच्छा, <clears throat> तो अनकोटेड के बारे में अगर हम बात करें तो अनकोटेड के अंदर उनकी वैल्यू फिर कौन निकालता है? आप बताओ जरा, अनकोटेड की वैल्यू कौन निकालता है? अनकोटेड में धंधा तो होता ही होगा, अनकोटेड भी लोग खरीदते बेचते होंगे, तो अनकोटेड के अंदर वैल्यू कौन निकालता है? अनकोटेड में वैल्यूएशन ऑफिसर्स या वैल्यूअर्स इसकी वैल्यू करते हैं। क्या आपको पता है ये एक उभरता हुआ धंधा है जिसके अंदर आजकल वैल्यूएशन के एक्सपर्ट्स मिल रहे हैं और वो करोड़ों रुपए कमा रहे हैं वैल्यूएशन करने के, क्योंकि लोगों ने जो चीजें खरीदनी है अगर वो अनकोटेड हैं तो कहां से उसकी वैल्यू पता चले। इसलिए वो वैल्यूएशन कराते हैं। और क्या आपको पता है इंडिया में वैल्यूएशन करने में चार्टर्ड अकाउंटेंट्स भी इन्वॉल्व हैं। इसका मतलब हम भी वैल्यूएशन करते हैं और इंजीनियर्स भी वैल्यूएशन कर रहे हैं। क्या आपको दुख नहीं हुआ ये जान करके कि धंधा हमारा और इंजीनियर भी वैल्यूएशन कर रहे हैं? हाँ, वो भी कर रहे हैं। इसका मतलब बड़े सारे इंजीनियर्स भी वैल्यूएशन करते हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट भी करते हैं। अगर आपने भी वैल्यूएशन के ऊपर और जानकारी लेनी हो तो आपका एक सब्जेक्ट है जिसका नाम क्या है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट। वहां आपको वैल्यूएशन सिखाई जाती है। क्या आपको मेरी बात समझ में आती है? तो जिन चीजों की वैल्यूएशन हमें नहीं पता चलती, अनकोटेड होती है, उनकी वैल्यूएशन कराई जाती है। उस वैल्यू को बोलते हैं फेयर वैल्यू। क्या बोलते हैं उसको? Fair value. तो फेयर वैल्यू कौन निकालता है? कोई व्यक्ति जो वैल्यूएशन करते हैं वो निकालते हैं, जिन्होंने एफएम पढ़ रखा है अच्छे से, या इवन जो इंजीनियर्स हैं वो वैल्यूएशंस करते हैं और उनसे फेयर वैल्यू निकालते हैं। कुछ केसेस में फेयर वैल्यू के अंदर हम मार्केट वैल्यू से भी फेयर वैल्यू को निकाल लेते हैं, वो डिपेंड करता है, यानी उसके कई तरीके आपको बताएंगे। <clears throat> हाँ, प्रिंस कह रहा है इंजीनियर अपना काम छोड़ के हमारा काम ही क्यों कर रहे हैं। प्रिंस ऐसा इसलिए भी हो सकता है कि हम ठीक से नहीं कर रहे होंगे तो वो लोग इसलिए आ गए इसके अंदर, ठीक है। बाकी इस पर बातें हम बाद में करेंगे, हमारा एरिया नहीं है। तो अनकोटेड के अंदर <clears throat> वी यूज फेयर वैल्यू, हम फेयर वैल्यू को यूज करते हैं अपने पास, ठीक है। अच्छा, ये मैंने अपने पास इन्वेस्टमेंट्स को बताया कि भाई कोटेड भी हो सकती है, अनकोटेड भी हो सकती हैं। इन्हें ऐसे भी कह सकते हैं कि ये शॉर्ट टर्म भी होती हैं और लॉन्ग टर्म भी होती हैं। क्या मैं अलग-अलग बेसिस पर इन्हें अलग-अलग बांट रहा हूं? अलग-अलग बेसिस पर। <clears throat> इसका मतलब ये चार तरह की नहीं होती, या तो ये दो बोल दो या ये दो बोल दो। क्या आप मेरी बात समझ रहे हैं? आप ये नहीं कह सकते इन्वेस्टमेंट चार तरह की होती है। अब मैं शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म बोल रहा हूं। शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट और लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट क्या होती है वो डिस्कस करना है। पीछे बच्चे ने कहा फेयर वैल्यूएशन मतलब क्या अप्रोक्सीमेशन होती है? The answer is yes. Fair value मतलब अप्रोक्सीमेशन, जो उसकी फेयर वैल्यू होनी चाहिए, जायज वैल्यू, ओके, वो निकाली जाती है। उसको निकालने के कुछ तरीके होते हैं, वो हम बाद में सीखेंगे एफएम के अंदर, ओके। तो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट और लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट, तो आप बताइए, मैं बोलता हूं मेरे पास एक शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट है। What do you mean by short term investment? तो टर्म का मतलब हो गया जो कुछ समय के लिए है। कितना समय, कितना समय अक्षित, <clears throat> कितना समय जो हमारे पास <clears throat> लेस देन ट्वेल्व मंथ्स, इसका मतलब हमारे पास जो बारह महीने से, अब रदर लेस देन ट्वेल्व मंथ और इक्वल टू ट्वेल्व मंथ बोलना चाहिए, यानी जो अप टू ट्वेल्व मंथ्स वाले हैं उनको हम क्या बोलते हैं, शॉर्ट टर्म। और अगर मोर देन ट्वेल्व मंथ हो तो क्या बोलेंगे, उसे लॉन्ग टर्म बोलेंगे, ठीक है। यानी कि जो आपने विद इन वन ईयर रखनी है वो ये हो गई, और जो आपने एक साल से आगे ले जानी है वो इसके अंदर हो गई। इधर आने से पहले आपसे एक बात करूंगा।
मैंने अपने पास शेयर्स खरीदे, मैंने अपने पास शेयर्स खरीदे रिलायंस इंडस्ट्रीज के छब्बीस सौ अट्ठाईस रुपए के ऑन छब्बीस अगस्त। मैंने अपने पास ये शेयर खरीद लिया और मैंने अपने पास ये आ गई इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस। फटाफट से बताओ ये शॉर्ट टर्म बोलूं कि लॉन्ग टर्म बोलूं? फटाफट से बताओ ये शॉर्ट टर्म बोलूं या लॉन्ग टर्म बोलूं? <clears throat> तो शिवी ने कहा सर ये शॉर्ट टर्म बोल देते हैं। ओके शिवी। बादल ने भी कहा शॉर्ट टर्म, मुस्कान ने भी कहा शॉर्ट टर्म, तान्या ने भी कहा शॉर्ट टर्म, युवल ने भी कहा शॉर्ट टर्म, सब बच्चों ने कहा शॉर्ट टर्म। गुड। <clears throat> ये आ गई इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस। अभी तक मैंने बेचा नहीं, क्या बोलूं उसको? <clears throat> अभी तक बेचा नहीं, क्या बोलूं? वेरी गुड, सब बच्चों ने कहा अब हम इनको लॉन्ग टर्म बोलेंगे कि ये लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स हैं। वेरी गुड। अच्छा, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि आपने बिल्कुल गलत आंसर्स दिए हैं। क्या हैरानी हो रही है? आपने बिल्कुल गलत आंसर दिए हैं। <clears throat> ये शॉर्ट टर्म है कि लॉन्ग टर्म है उसका तरीका कुछ और है, सुनना ध्यान से। जिस दिन खरीदे थे उस दिन आप पहले मेरी भावनाएं पूछे, पूछे शर्मा जी भावनाएं, <clears throat> ये पूछे शर्मा जी जब आपने ये खरीदा था उस दिन आपकी इंटेंशन क्या थी? आस्क मी कि जब मैंने खरीदा था इस शेयर को तो मेरी इच्छा क्या थी। भाड़ में गई ये डेटें, ये नहीं देखनी है, मेरे से मेरी भावना पूछो, पूछोगे तो बताऊंगा आपको कि मेरी भावना क्या है। बच्चे ने कहा आपकी क्या भावनाएं हैं? मैंने कहा बेटा मेरी भावनाएं हैं कि मैं इसे शॉर्ट टर्म रखना चाहता हूं, यानी मैं इसे बारह महीने से ऊपर नहीं ले जाऊंगा, बारह महीने से पहले ही मैं इसको बेच दूंगा। ये इन्वेस्टमेंट क्या है? शॉर्ट टर्म। यहां पर भी क्या है? शॉर्ट टर्म। यहां पर भी क्या है? शॉर्ट टर्म। यहां पर भी क्या है? Short term. Oh my God sir, आपने भावनाएं तो बारह महीने की रखी थी, बेच नहीं रहे, दो साल हो गए। मैंने कौन सा कहा बेचना जरूरी है? यही तो कहा, सिर्फ भावनाएं ये तय करती हैं कि ये शॉर्ट टर्म है कि लॉन्ग टर्म है। क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है? इसका मतलब ये शॉर्ट टर्म है कि लॉन्ग टर्म है, इसमें कोई पीरियड मापा नहीं जाता। क्या मापा जाता है? मेरी भावनाएं। वो किस दिन की, फटाफट से बताओ, ये भावनाएं किस दिन की देखनी है? जब हमने इन्वेस्टमेंट को अक्वायर किया था उसके हिसाब से ये शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म आ रही होगी। <clears throat> मुझे ये बताओ, <clears throat> क्या ऐसा भी हो सकता है कि पहले ही दिन मेरी भावनाएं लॉन्ग टर्म की हो? फटाफट से बताओ। <clears throat> क्या ऐसा भी हो सकता है पहले ही दिन मेरी भावनाएं लॉन्ग टर्म की हो? The answer is yes. क्या यह हो सकता है कि मैं उनको विद इन वन मंथ सेल भी कर दूं और यहां बचे ही ना इन्वेस्टमेंट्स? क्या ऐसा भी हो सकता है? The answer is yes. तो क्या ये सेल लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की मानी जाएगी या शॉर्ट टर्म की मानी जाएगी? फटाफट से बताओ। जब मैंने एक महीने बाद ही इस इन्वेस्टमेंट को जो कि खरीदते वक्त लॉन्ग टर्म थी यहां बेच डाली एक महीने बाद ही, ये लॉन्ग टर्म की सेल होगी कि शॉर्ट टर्म की सेल होगी? मुस्कान थोड़ा इमोशनल हो गए, उन्होंने कहा शॉर्ट टर्म की होगी। ओम चतुर्वेदी ने भी कहा शॉर्ट टर्म होगी। The answer is it is sale of long term investment. क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है? इसका मतलब लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म क्या आपने मापना है फुट्टा लेके? नहीं, ये भावनाएं तय करती हैं। क्या आपको पहली बात समझ में आ रही है कि लॉन्ग टर्म या शॉर्ट टर्म किस पर निर्भर करता है? ये भावनाओं पर डिपेंड करता है। क्या ऐसा हो सकता है कि है शॉर्ट टर्म और उसको 20 साल तक होल्ड करे रखूं? क्या ऐसा हो सकता है? The answer is yes, ऐसा हो सकता है। क्या ऐसा हो सकता है कि खरीदते वक्त भावना थी कि इसे रखूंगा 10 साल तक और बेच दिया एक महीने बाद ही? क्या यह हो सकता है? The answer is yes. Aditya ने कहा कि सर ये इंटेंशंस को कैसे पता लगाते हैं? आदित्य थोड़ी देर बाद क्वेश्चन पूछना, मैं ये अपनी पास चर्चा पूरी कर लूं। ओके, क्या भावनाओं में बदलाव आ सकता है? <clears throat> फटाफट से मुझे बताओ, क्या भावनाओं में बदलाव आ सकता है? The answer is yes. क्या ऐसा हो सकता है कि शॉर्ट टर्म में यहां पर आकर, यहां पर आकर के मेरी भावना बदल गई, मैंने कहा नहीं भाई मैं इसे लॉन्ग टर्म के लिए रखूंगा। यहां तक मैं दो साल तक उसे यही कहता रहा कि मेरे पास ये शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट है, यहां आकर मैंने कहा ये मेरी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है। मुझे बताओ क्या यहां से वो इन्वेस्टमेंट अब लॉन्ग टर्म बन जाएगी? The answer is yes. तो मुझे ये बताओ शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म का निर्णय किस पर बेस्ड करोगे? हमारी भावनाओं पर बेस्ड करोगे? क्या भावनाएं बदल सकती हैं? बिल्कुल बदल सकती हैं। अगर भावना बदलेगी तो क्या वो शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म की कैटेगरी भी बदल जाएगी? The answer is yes. अब बारी उठती है कि सर आपने भावनाओं पर इतना जोर दे डाला, ये कितना ज्यादा वर्सेटाइल है, ये बदलने वाला है, इसका मतलब ये तो बड़ा चक्कर पड़ गया। बच्चा अपना कंपनी में डायरेक्टर कहेगा मेरी ये भावना है, मेरी ये भावना है। ऐसा नहीं होता। जब कंपनियां कोई इन्वेस्टमेंट खरीदती हैं तो उसकी इंटेंशन अपने रेजोल्यूशन में मेंशन कर देती हैं। ओके, तो इसका मतलब ये कि इंटेंशन के अंदर वो ऑलरेडी मेंशन्ड होता है। सर लेकिन ये तो कंपनियों में होता है ना, अगर हम कोई पार्टनरशिप फर्म की बात करते हैं, कोई सोल ट्रेडर की बात करते हैं, उसकी भावनाओं को कागज में कहां से उतारें, क्या पता चले वो शॉर्ट टर्म का है कि लॉन्ग टर्म है। बिल्कुल ठीक कहा आपने।
इसका मतलब क्या इसमें कहीं ना कहीं थोड़ा स्कोप ऑफ विंडो ड्रेसिंग है? फटाफट से बताओ, क्या हम अपने पास इसमें स्कोप ऑफ विंडो ड्रेसिंग है? The answer is yes. लेकिन क्या जो हम पढ़ रहे हैं वो एज पर एएस एग्जैक्टली वही है? The answer is yes. Now I have one question from Om Chaturvedi, जो थोड़े इमोशनल हो गए हैं। वो कह रहे हैं सर ये इलॉजिकल है। बिल्कुल गलत ओम। <clears throat> आपने एक मकान खरीदा इन्वेस्टमेंट के रूप में, क्या बोलते हैं उसको, लैंड एंड बिल्डिंग के इमूवेबल प्रॉपर्टी। ओम मैं भूल गया। आपने एक मकान या प्लॉट या फ्लैट या बिल्डिंग कोई खरीदी इन्वेस्टमेंट के रूप में, तो क्या बोलेंगे? वेरी गुड, उसे बोलेंगे इमूवेबल प्रॉपर्टी। इंटेंशन क्या थी कि आप इसे दो महीने में बेच देंगे। फटाफट से बताओ ये शॉर्ट टर्म हुई कि लॉन्ग टर्म? खरीदते वक्त आपकी इंटेंशन क्या थी कि आप इसे कितने टाइम में बेच देंगे? आपने कहा दो महीने में बेच देंगे, तो दो महीने में बेच देंगे तो क्या हो गया? शॉर्ट टर्म हो गया। पर ओम वो बिक नहीं रही है। आप जगह जगह ब्रोकर के पास जा रहे हो, आप रोज जाना जाके दफ्तरों में उनके चक्कर लगाते हो, शेयर उसके प्रॉपर्टी ब्रोकर्स के पास कि भाई साहब बिकवा दो, बिकवा दो, बिकवा दो। वो अनाप शनाप भाव बताते हैं, आप कह रहे हैं इस भाव पर तो नहीं दूंगा, इतने का बिकवा दो, बिकवा दो, नहीं बिक रहा। क्या वो शॉर्ट टर्म में रहनी चाहिए कि नहीं रहनी चाहिए? भावनाएं तो है ना तुम्हारी अभी भी शॉर्ट टर्म की। फटाफट से बताओ, <clears throat> भावनाएं तो है ना तुम्हारी शॉर्ट टर्म की। बिक नहीं रहा का क्या मतलब हो गया? आप ये तो नहीं कह सकते कि भावना बदल गई है। एक दिन तुम्हारे मन में, अच्छा अब आपसे वो प्रॉपर्टी बिकी नहीं ढाई साल तक, कितने साल हो गए? ढाई साल तक तुम्हारी बिकी नहीं। अब तुमने कहा ऐसी की तैसी, अब बेचनी नहीं मैंने, बहुत हो गया, जब अभी तक नहीं तो कभी नहीं, अब ना बेचूंगा इसको मैं। क्या तुमने भावना बदल दी? फटाफट से बताओ, क्या तुमने भावना बदल दी? हाँ, इसलिए अब मैं उसे लॉन्ग टर्म बोलूंगा। क्या आपको मेरी बात समझ में आती है? तो Om Chaturvedi, the concept is like this कि हम भावनाओं के हिसाब से अकाउंटिंग करते हैं, हम एक्चुअल में अकाउंटिंग नहीं देखते हैं कि उसने बेच दिया, क्योंकि अगर हम एक्चुअल को फॉलो करते <clears throat> तो यहां पर ये शॉर्ट टर्म कैसे कह सकते हो? हो सकता है उसने लॉन्ग में रखनी हो। इसका मतलब ये इस पीरियड से कुछ पता नहीं चलता है कि ये शॉर्ट टर्म है कि लॉन्ग टर्म है। आपको यहां की भावनाएं देखनी है और भावनाएं बदलती हैं तो इन्वेस्टमेंट शॉर्ट टर्म से लॉन्ग टर्म या लॉन्ग टर्म से शॉर्ट टर्म आ सकती है। बिल्कुल हर्ष, बिल्कुल ठीक, ये सीधा सीधा भावनाओं का ही खेल है।
अब आप मुझसे पूछो कि शर्मा जी लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म को अलग-अलग विवेचन या अलग-अलग डिस्टिंग्विश करने का क्या फायदा है? The answer is short term की अकाउंटिंग थोड़ी अलग होती है और लॉन्ग टर्म की अकाउंटिंग थोड़ी अलग होती है। इसका मतलब ये हो गया, जब मैं आपको सवाल कराऊंगा तो क्या अपने पास <clears throat> कोई भी इन्वेस्टमेंट की अगर मैं बात करूं तो शॉर्ट टर्म की अकाउंटिंग कर रहे हो तो अपने दिमाग में कुछ असूल रखना कि शॉर्ट टर्म की अकाउंटिंग ऐसे होगी और लॉन्ग टर्म की अकाउंटिंग ऐसे होगी। क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है? इसका मतलब ये आपका बेसिक कॉन्सेप्ट था जो मैं अपने पास कर रहा हूं। तो मैं इस बात को भी यहां पर अंग्रेजी में लिखने वाला हूं। <clears throat> तो शॉर्ट टर्म क्या है? <clears throat> Investment which is held for period of 12 months based on intentions at time of acquisition. जब आपने इन्वेस्टमेंट को अक्वायर किया था उस वक्त आपकी इंटेंशन क्या थी, उसके हिसाब से आप अपने पास काम सकते हैं। हाँ, युवल कह रहे हैं क्या कंपनी भी अपनी भावनाएं बदल सकती है? उनके यहाँ बोर्ड रेजोल्यूशन होते हैं, उससे भावनाएं बदली जाती हैं, ठीक है। राघव कह रहा है सर लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हमारी इंटेंशन कैसे देखेंगी? राघव, हमारा ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का लॉ इन्फोर्समेंट से कोई लेना देना ही नहीं है। इन्वेस्टमेंट खरीदी है, तुम्हारी बैलेंस शीट में लॉन्ग टर्म आ रहा है कि शॉर्ट टर्म आ तो रहा है ना, इसका लॉ इन्फोर्समेंट वालों को कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो तो हमारी अपनी इंटरनल क्लासिफिकेशंस होती हैं। ओके, तो इसमें कोई स्कैम थोड़ा ना हो रहा है। तो <clears throat> लॉन्ग टर्म क्या है? अदर हो गई, अदर मतलब अदर देन शॉर्ट टर्म, तो जो शॉर्ट टर्म नहीं है वो इसमें आ जाएंगे। मैंने अपने पास ये भी आपको बात बताई। थर्ड मैं आपके साथ एक और बात बताना चाहता हूं। <clears throat> Investments for ICAI exams will be interest bearing investments और non interest bearing investments. कोई एग्जाम्पल दो इन्वेस्टमेंट जो कि <clears throat> इन 12 के बाद क्या लिखा है, 12 के बाद एम लिखा है, एम मतलब मंथ।
ठीक है। <clears throat> मुझे कोई एग्जांपल दो इंटरेस्ट बियरिंग इन्वेस्टमेंट्स का। Very good Muskan, <clears throat> very good Sachin, very good Rishita. तो ये हो गया जैसे इन्वेस्टमेंट इन बॉन्ड्स। अब ना एक बच्चा गोल्ड बॉन्ड बोल रहा है तो गोल्ड बॉन्ड हो कि गवर्नमेंट बॉन्ड हो कि बैंक एफडी हो, मेरे ख्याल से इतना सफिशिएंट है। बॉन्ड वर्ड बोल दूं तो ठीक है ना, अब उसके आगे आगे बारीकी में जाने का मुझे कोई वैल्यू दिखाई नहीं देती। इन्वेस्टमेंट इन बॉन्ड्स और डिबेंचर्स, ओके। तो अदर्स में हम जो आपको समझाएंगे वो क्या सिखाएंगे, हमारे एग्जाम के लिए हम आपको सिखाएंगे इन्वेस्टमेंट इन शेयर। हो तो और भी सकती है पर हम आपके साथ ये बताएंगे, ओके। तो अब मैं अपने पास अपना प्रैक्टिकल चैप्टर स्टार्ट करने वाला हूं। क्या आपके साथ हमने ये थ्योरी की तो क्या अभी और भी थ्योरी आएगी? हाँ, अभी और भी थ्योरी आएगी। जो थ्योरी आएगी वो ये आएगी, जब भावनाएं बदलती हैं तो अकाउंटिंग कैसे की जानी चाहिए। जब भावनाएं बदलती हैं, मैंने कहा उसकी चर्चा अभी नहीं करेंगे, पहले मैं अपने पास अब प्रैक्टिकल पार्ट करूंगा, फिर बीच में कहीं थ्योरी आएगी वहां डिस्कशन करेंगे। आपको उसकी चिंता नहीं करनी है, आपका हर टॉपिक का हर पॉइंट कवर होगा और अरेंजमेंट मैं बताऊंगा कि अब हम अब ये डिस्कशन करेंगे, ओके। इससे क्या होगा ना, टॉपिक आपका अच्छे से समझ में आएगा। तो यहां तक पहुंच गए हैं, अगर लिख लिया हो तो मुझे बताइए। <clears throat> अगर इसी को अपने कैपिटल ऑप्शन के लिए हो, उसका ACCOUNT आगे सीखेंगे। हर्ष मैं आपको सिखा दूंगा, जहां मुझे बताइएगा आपकी क्वेरी तो मैं बता दूंगा। ये दो सीख लोगे ना तो आपके सारे खाते हो जाएंगे। तो आपने खाली कोई चीज पेंटिंग खरीदी, कोई और खरीदा, उसकी भी अकाउंटिंग कवर हो जाएगी, ठीक है। इन दो को सीख लेंगे तो बताऊंगा मैं, ठीक है। <clears throat> ये पॉइंट नंबर थर्ड तक आप लिख चुके। अब हेडिंग लिखेंगे, ठीक है। अब हेडिंग लिखेंगे, अभी पॉइंट नहीं बोल रहा, हेडिंग लिखेंगे। लिखना investment in interest bearing investment. क्या अब मेरी चर्चा जो होगी वो खाली इंटरेस्ट बियरिंग की होगी? The answer is yes. क्या आपको समझ में आ गई? अब मैं खाली इंटरेस्ट बियरिंग की बात करूंगा, तो जो मेरा चौथा पॉइंट आएगा वो खाली किसका होगा? इंटरेस्ट बियरिंग का आएगा। फिर बाद में क्या एक और भी हेडिंग आएगा जो कि शेयर डिबेंचर्स के लिए भी आएगा? The answer is yes. तो I hope you are understanding the way I am telling you कि हम कैसे कैसे पढ़ रहे हैं, ठीक है। अब मैं अपने पास इन्वेस्टमेंट्स की बात कर रहा हूं, इंटरेस्ट बियरिंग का। <clears throat> तो लिखें सेपरेट ledger should be made for each class of investment. तो पहली बात तो आपको सेपरेट लेजर बनाना है, अलग-अलग खाता बनाना है हर क्लास ऑफ इन्वेस्टमेंट के लिए। एग्जाम्पल, आपने खरीदे 6% bonds of government, 7% bonds of Delhi government, 8% bonds of Delhi government, 9% bonds या 9% डिबेंचर्स ऑफ रिलायंस इंडस्ट्रीज, 6% bonds of government. मुझे ये बताओ कितने लेजर बनेंगे? <clears throat> तो देखो साहब, ये बॉन्ड है, ये बॉन्ड है, ये बॉन्ड है, ये बॉन्ड है, तो क्या सब बॉन्ड्स का एक खाता बनेगा? द आंसर इज नो। ये दोनों, ये दोनों सेम है। क्या ये दोनों सेम लिखे हैं मैंने? ये दोनों सेम है, 6% बॉन्ड्स, ये दोनों सेम है, तो इसका मतलब इसका एक लेजर होगा। अच्छा, अगर मैं इसे 7% कर दूं तो क्या ये सेम हो गया? फटाफट से बताओ। अगर मैं ये 6% बॉन्ड्स ऑफ गवर्नमेंट और ये लिख दूं 7% बॉन्ड्स ऑफ गवर्नमेंट, तो क्या ये दोनों सेम हो गए? द आंसर इज नो। फिर आप सेपरेट लेजर बनाएंगे। तो इसका मतलब जैसे ही मैंने ये 6% कर दिया तो इसका मतलब ये दोनों अब एक ही हो गए, तो इसका एक लेजर बन गया। अब ध्यान से देखो जरा, <clears throat> bonds of Delhi government, bonds of Delhi government, इसका एक खाता बनेगा कि दो बनेंगे? बॉन्ड्स ऑफ दिल्ली गवर्नमेंट, इसका एक खाता बनेगा कि दो? भाई इसका ब्याज का रेट है 7%, इसका ब्याज का रेट है 8%, तो क्या ये दोनों खाते एक बनेंगे कि दो बनेंगे? तो इसके लिए एक लेजर इसका बनेगा और एक लेजर इसका बनेगा। <clears throat> क्या आपको मेरी बात समझ में आती है? डिट्टो सेम होगा तो लेजर कंबाइन होगा, वरना हर एक का लेजर अलग-अलग बनेगा। क्या आपको मेरी बात समझ में आती है? इसका मतलब ये अलग लेजर है, ये अलग लेजर है, ये अलग लेजर है। क्या इसका लेजर, इसका लेजर भी अलग है, एक लेजर। तो कितने लेजर बनेंगे इसके अंदर? 4 लेजर बनेंगे, क्योंकि ये इसके साथ मर्ज हो गया। इसका मतलब आप जो एग्जाम में सवाल करेंगे, क्या सेम इन्वेस्टमेंट बार-बार खरीदी बेची जाती है तो उसी लेजर में आएगी? द आंसर इज यस। लेकिन अगर को-, कभी कोई खरीद रहे हैं, कभी कोई खरीद रहे हैं, तो उनके अलग-अलग लेजर बनेंगे। The answer is yes. I hope you have understood my first point कि हमको अलग-अलग लेजर बनाने चाहिए। पहली बात समझ में आ गई हो तो बताइए। <clears throat> आइए अगली बात, इन्वेस्टमेंट्स आर Recognized initially at cost. इसका हिंदी मतलब बताओ क्या हुआ? Investments are recognized initially at cost, इसका क्या मतलब हुआ? रिकॉग्नाइज्ड को हिंदी में क्या बोलते हैं? <clears throat> रिकॉग्नाइज्ड का मतलब है बुक्स में लाना या लेजर में लाना, इसे बोलते हैं रिकॉग्नाइज्ड। इसका मतलब हम इन्वेस्टमेंट को लेजर में लाएंगे। इनिशियली का क्या मतलब होता है? इनिशियली का क्या मतलब होता है? इनिशियली का मतलब है पहली बार। हम जब पहली बार लाएंगे तो कितने पर लाएंगे? हम उसे कॉस्ट पर लाएंगे। कॉस्ट का क्या मतलब होता है? लागत। क्या कॉस्ट को और एक्सप्लेन करना चाहिए कि what does cost exactly means, कि हम उसको इनिशियली इस पर लाएंगे तो कॉस्ट पर लाएंगे। तो मैंने कहा अभी इसके बारे में हम बात और भी करेंगे। आइए हम इसकी जनरल एंट्री लिखेंगे। एट टाइम ऑफ परचेज, हम जब इन्वेस्टमेंट को खरीदते हैं उस समय इन्वेस्टमेंट की एंट्री क्या होगी। अब मुझे बताओ, फाउंडेशन में आपने पढ़ी हुई है, इन्वेस्टमेंट खरीदने की एंट्री बता दो क्या होती है। आप जब इन्वेस्टमेंट खरीदते हैं तो एंट्री क्या होती है? एंट्री होती है इन्वेस्टमेंट इन बॉन्ड्स। अच्छा ये बताओ, क्या मैं बॉन्ड बोल रहा हूं क्योंकि मैंने अपने पास ये इंटरेस्ट बेयरिंग स्टार्ट कर रखी है? ये शेयर भी हो सकते हैं, डिबेंचर भी हो सकते हैं, गोल्ड भी हो सकता है, एफडी भी हो सकती है, कुछ भी हो सकती है। Investment in bond account debit to bank. Amount बताओ क्या होगा? इसका अमाउंट होगा कॉस्ट। इसका अमाउंट क्या होगा? Cost, being investment purchased, being investment purchased. यानी हम इन्वेस्टमेंट को इतने पर रिकॉर्ड करेंगे। अब मुझे ये बताओ, आपके मन में इसके डेबिट क्रेडिट में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपके मन में कोई प्रॉब्लम है तो किसको लेकर के है? कॉस्ट को लेकर है कि इसकी कॉस्ट क्या है। हाँ जी, अच्छा ठीक है। अच्छा, तो हम इसको जब बोलते हैं तो इसका कॉस्ट का क्या मतलब है? तो कॉस्ट के अंदर हम जब आते हैं तो यहां पर लिखेंगे <clears throat> मीनिंग ऑफ कॉस्ट।
Meaning of cost. अब आपको कॉस्ट को जानना है कि कॉस्ट का मतलब क्या होता है। अभी मैं आपको दूंगा ना राघव, ब्रेक दूंगा, चिंता ना करें। <clears throat> कॉस्ट को कैसे ढूंढते हैं, तो कॉस्ट के लिए लिखें परचेज प्राइस एक्स इंटरेस्ट और कम इंटरेस्ट। अब आपकी ना ये क्वेरी बन जाएगी, सर इसका क्या मतलब है, इसका क्या मतलब है, होल्ड करना जरा, ठीक है। <clears throat> फिर उसके बाद minus interest if purchase is at come interest, ये आ गया net purchase price ex interest plus commission on purchase calculated at purchase price plus stamp duty calculated at ex interest price, other expenses as given is equal to cost. तो ये बताओ, क्या कॉस्ट का मतलब फेस वैल्यू है? <clears throat> क्या कॉस्ट को मैं कह सकता हूं कॉस्ट फेस वैल्यू है या पेड अप वैल्यू है? क्या मैं ये बोल सकता हूं cost is equal to face value या paid up value? The answer is no. Cost का मतलब ये नहीं है, कॉस्ट तो इटसेल्फ एक अलग चीज है। और इन्वेस्टमेंट को किस पर रिकॉग्नाइज करना चाहिए, कॉस्ट पे या पेड अप वैल्यू पर? एक क्वेरी आई थी, इन्वेस्टमेंट को किस पर रिकॉर्ड करना चाहिए, कॉस्ट पर रिकॉर्ड करना चाहिए। तो ये कॉस्ट निकालनी है हमको, ओके। हम कॉस्ट के ऊपर यहां रिकॉग्नाइज करेंगे और हम अकॉर्डिंगली उसकी अकाउंटिंग करेंगे। यहां तक कि मैंने बात आपके साथ करी, अभी और भी बात करनी है। बाई चांस कॉस्ट की बात चल रही है तो हमारे पास यहां ब्रेक हुआ सर का, मेहता सर भी आए हुए हैं, कॉस्ट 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 के ही सर हैं मेहता सर। <clears throat> मेहता सर आए हुए हैं, आर के मेहता सर जो कि कॉस्टिंग एक्सपर्ट हैं। हाँ वहां चले गए, हाँ चलो ठीक है फिर <clears throat> देख लो, अभी आ जाए तो कहीं चले गए वो तो। तो मैं आपसे बात कर रहा था कि ये कॉस्ट होती है। अब एक बात और बताना चाहता हूं, <clears throat> अगर फेयर वैल्यू कॉस्ट से कम हो, हर्ष फेयर वैल्यू हमारे पास कुछ भी हो, हमने जब इनिशियली रिकॉर्ड करना है तो इनिशियली हमेशा कॉस्ट पे रिकॉर्ड होगा, ठीक है हर्ष, इनिशियली। बाद में फेयर वैल्यू अगर मान लीजिए आपकी कम होती है तो वो बाद में सबसीक्वेंट अकाउंटिंग में आएगा। ओके, तो राइट now अभी आपने बात नहीं करनी है। विकास कम, ये लिखा है कमीशन, कमीशन ऑन परचेस, खरीदने के लिए कमीशन लगती है ना, कमीशन ऑन परचेस। अच्छा <clears throat> मैं इसके बाद एक छोटा पॉइंट और, ये मैंने समझाया नहीं है आपको, मैं एक छोटा पॉइंट आपको और बताना चाहता हूं। हम भेज दो, कोई नहीं, आ गए मेहता सर। तो मेहता सर घूम रहे हैं बाहर, तो मैंने कहा मेहता सर जरा आ जाओ एक बार। <clears throat> और कौन कौन घूम रहा है ये?
नमस्ते सर जी।
नमस्ते नमस्ते, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। <clears throat> लो भाई हमारे मेहता सर आ गए हैं। मेहता सर जो कि आज सर मैं कॉस्ट ही पढ़ा रहा हूं, लेकिन ये मेरी कॉस्ट जो है ये इन्वेस्टमेंट्स की कॉस्ट है।
जी जी।
मैं बता रहा हूं कॉस्ट इन्वेस्ट, इन्वेस्टमेंट्स को कॉस्ट पे रिकॉर्ड करते हैं, आपका तो काम ही कॉस्ट का है।
जी जी जी। एकदम सही बात है।
<clears throat>
वैसे मैं यहाँ ज़रूरी एक बात बोलने के, माइक अगर मिल जाए।
लो माइक आप ले लो सर, आप माइक ही छीनने आए हो जी।
हाँ हाँ हाँ। <laughs> सर मैं सिर्फ स्टूडेंट्स को एक मैसेज देने के लिए आया हूँ। कल मेरी क्लास है जो साढ़े दस बजे शुरू है। सर मेरे ख्याल से हम लोगों ने मंडे से, यानी आज फ्राइडे है, तो चार पाँच दिन से हम लोग स्टूडेंट्स को बुक्स डिस्पैच कर रहे हैं। हर रोज़ हमको कोई सौ डेढ़ सौ बुक्स डिस्पैच करनी पड़ती, और कल भी हम लोगों ने इतनी बुक्स भेजी हैं। तो हो सकता है कुछ स्टूडेंट्स को अभी बुक्स ना मिली हो, लेकिन आप चिंता मत करिएगा कि जो पहली क्लास है वो बिना बुक के भी आप पढ़ सकते हो। उसके बाद दूसरी क्लास में हमारे पास दो तीन दिन का टाइम मिलेगा, तब तक सभी स्टूडेंट्स के पास बुक्स पहुंच जाएंगी। तो बुक्स को लेके स्टूडेंट्स को बिल्कुल भी चिंता नहीं करनी, ठीक है सर जी?
चलो चलो सर, बुक्स की तो हमारी भी वही कहानी है, बुक्स अभी भी बहुत सारे बच्चों को हमें मिली नहीं है। और जो बच्चे मेहता सर को नहीं जानते, मेहता सर हमारे बड़े ही पुराने कॉस्ट के एक्सपर्ट फैकल्टी है with the top class presentation, और सर की क्लासेस कल से स्टार्ट हो रही हैं।
जी जी।
धन्यवाद sir, thank you, thank you sir, thank you.
जी जी, thank you sir, thank you, okay bye.
तो <clears throat> हम एक और बात करते हैं आपके साथ कि हमारे इन इन्वेस्टमेंट्स के अंदर सबसीक्वेंट अकाउंटिंग कैसे होती है, सबसीक्वेंट अकाउंटिंग कैसे होती है हमारे पास, हम वो डिस्कस करते हैं। जब इन्वेस्टमेंट को एक बार रिकॉर्ड कर लिया, अभी मैं उसको लिखवा नहीं रहा, अभी मैं आपको खाली समझा रहा हूं। <clears throat> इसका प्रिंट ले लिया था ना, इसका प्रिंट लेना है, अरे बस इसके बाद मैं आपको ब्रेक दे दूंगा। मेहता सर चाय का इंतजार कर रहे हैं, मैंने उनको कहा, मैंने कहा बस एक मिनट रुक जाओ, चाय का भी शुरू करते हैं। <clears throat> सुनो ध्यान से, <clears throat> हमने इन्वेस्टमेंट्स खरीदी 26 अगस्त को, तो बताओ ये किस पर रिकॉर्ड की जाएंगी, रिकॉग्नाइज किस पर की जाएंगी? अभी सहर्ष मैंने एक्स और कम के बारे में कॉस्ट को समझाया नहीं है क्योंकि उसकी चर्चा लंबी है, तो मैंने कहा पहले अपना कॉन्सेप्ट मोटा मोटा बता दूं फिर उसकी डिटेल करूंगा। तो हम इसे रिकॉर्ड करेंगे एट कॉस्ट ऑलवेज, चाहे वो शॉर्ट टर्म हो, चाहे वो लॉन्ग टर्म हो, चाहे वो कोई भी हो, हमारे पास वो किस पर आएगी? कॉस्ट पर आएगी। लेकिन ईयर एंड पर, ईयर एंड पर इसे बोलते हैं सबसीक्वेंट रिकॉग्निशन। ये वर्ड्स ना ध्यान रखो, सबसीक्वेंट रिकॉग्निशन। पहली बार के रिकॉग्निशन को क्या बोलते हैं मैं भूल गया। <clears throat> पहली बार के रिकॉग्निशन को क्या बोलते हैं? पहली बार के रिकॉग्निशन को बोलते हैं इनिशियल रिकॉग्निशन। तो पहली बार तो हमने ये कर दिया, अब बारी आ गई सबसीक्वेंट की। तो सबसीक्वेंट में if investments were short term, अगर वो शॉर्ट टर्म है, ये शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म कब कैसे पता चलता है? ये खरीदने वाले दिन ही पता चल जाता है। अगर खरीदते वक्त ये शॉर्ट टर्म की भावनाएं थी तो ये शॉर्ट टर्म है, अगर ये खरीदते यहां खरीदते वक्त लॉन्ग टर्म की भावनाएं हैं तो ये लॉन्ग टर्म है। अगर ये शॉर्ट टर्म है तो सबसीक्वेंट इन्वेस्टमेंट्स को वैल्यू किया जाता है एट कॉस्ट और fair value whichever is lower. क्या आपको मेरी बात समझ में आती है? तो हर्ष, आपकी क्वेरी का इसमें आंसर मिल गया कि इनिशियली तो हमेशा कॉस्ट पे रिकॉर्ड करते हैं, लेकिन बाद में सबसीक्वेंटली अगर वो शॉर्ट टर्म है तो कॉस्ट और fair value whichever is lower पर रिकॉर्ड करते हैं। फेयर वैल्यू कहां से आएगी? अगर वो कोटेड है तो मार्केट प्राइस ही फेयर वैल्यू है, अगर वो अनकोटेड है तो फेयर वैल्यू कहां से आएगी जरा बताओ। <clears throat> अगर वो अनकोटेड है तो फिर फेयर वैल्यू कहां से आएगी? फिर वैल्यूअर उसकी वैल्यू बताएगा, वैल्यूअर उसकी वैल्यूएशन कैलकुलेट करके बताएगा। <clears throat> ओम चतुर्वेदी कह रहे हैं क्या फेयर वैल्यू को हम एनआरवी बोल सकते हैं? The answer is no. Blender वो आपका स्टॉक के लिए वर्ड यूज होता है, उसकी कैलकुलेशन का तरीका है। ये वैल्यूअर निकालता है, ये AS2 निकालता है, इसलिए आप इन दोनों बातों को मिक्स नहीं करेंगे। ओके, इसका मतलब मैं अपने पास कह रहा हूं कि हम उसे फेयर वैल्यू पर या उस पर ही लेंगे। ओके, नंबर दो, अगर ये इन्वेस्टमेंट लॉन्ग टर्म हो, भाई ये लॉन्ग टर्म भी तो हो सकती है, खरीदते वक्त भावनाएं अगर थी If investment is long term, बच्चे ने कहा था एस टी, एस टी मतलब शॉर्ट टर्म और एल टी मतलब लॉन्ग टर्म। अगर ये लॉन्ग टर्म होगी तो वैल्यू किस पर करेंगे? वैल्यू करेंगे cost only. Oh my God, क्या बदल गया कॉन्सेप्ट। जब लॉन्ग टर्म होगी तो वैल्यूएशन कॉस्ट पर होगी, शॉर्ट टर्म होगी तो वैल्यूएशन इस पर होगी। अभी इस पर हम चर्चा करेंगे कि ऐसा क्यों होता है इसके अंदर। इसके बाद भी कुछ आता है, वो आता है अगर परमानेंट डिक्लाइन होगा तो परमानेंट डिक्लाइन के अंदर हम प्रोविजन बनाएंगे अपने पास, प्रोविजन फॉर डिक्लाइन। इसका मतलब ये मेरे पास क्या आने वाली चर्चाएं हैं, <clears throat> ये मेरी आने वाली चर्चाएं हैं। मुझे बताओ अभी मैं आपको कहां फोकस करवा रहा हूं? अभी मैं यहां फोकस करवा रहा हूं, फिर मैं आपको इस पर फोकस कराऊंगा और फिर मैं इस पर फोकस कराऊंगा। यानी मैं इस तरह से तीन भागों में डिस्कशन करूंगा। <clears throat> ओके, <clears throat> मार्केट वैल्यू समृद्धि, ये एफ एम वी मतलब मार्केट वैल्यू। तो मैं आपको अभी यहां ब्रेक दूंगा और ब्रेक के बाद जब आप लौट कर आएंगे तो मैं आपको तब कॉस्ट का मीनिंग एक्सप्लेन करूंगा। तो कॉस्ट को वहां समझेंगे। तो बीच में हर्ष की क्वेरी एड्रेस हो गई, <coughs> वो बोल रहे थे फेयर वैल्यू, तो फेयर वैल्यू बताओ हर्ष, फेयर वैल्यू का यूज कब होगा, इनिशियली या सबसीक्वेंटली? तो फेयर वैल्यू का यूज सबसीक्वेंट होता है, पहले नहीं होता है। ओके, तो पहले कॉस्ट पे इसको रिकॉर्ड करेंगे। पहले क्यों रिकॉर्ड कॉस्ट पे ही होता है? क्योंकि हर्ष जब हमने कॉस्ट पे की तो वही फेयर वैल्यू होगी, बात खत्म। देयरफॉर हम कहते हैं why are we calculating the fair value. बाजार से कोई चीज खरीदी है तो फेयर वैल्यू पर ही खरीदी होगी। देयरफॉर हमेशा पहली ट्रांजैक्शन कॉस्ट पे आती है, बाद में उसके चेंजेस बदल जाती है। ठीक है, <clears throat> हाँ यश, क्लास 10 बजे समाप्त होगी। यहां पर हम आपके साथ, ऋषिका आपको ये मैंने लिखवाना बाद में है, आप अभी भी अगर लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। इस क्लास का स्लाइड भी आप बाद में डाउनलोड कर सकते हैं। मैं अपने आप सब चीजें लिखवाऊंगा भी, फिर भी आपको अगर बीच-बीच में लिखना हो तो आप लिख सकते हैं। ब्रेक का टाइम हमारा 10 मिनट का है, तो we have a 10 minutes break.
Welcome back. क्या आप लोग वापस आ गए हैं? <clears throat> चाय पी ली, नाश्ता कर लिया और वापस आ गए हैं। <clears throat> करण ओके। प्रोविजन का क्या लिखा था? Provision for decline in value लिखा था, provision in decline in the value of investments वो था। और <clears throat> तो क्या क्लास को स्टार्ट कर दें वापस? शशि एक बार रिफ्रेश कर देना। <clears throat> हम अब थोड़ा सा क्वेश्चंस के साथ इसको बात को समझेंगे। अब थोड़ा सा मेरी बात को ध्यान से सुनना। <clears throat> मुझे ये बताओ, आपने एक एफडी कराई है, अब ना ध्यान से रिलेट करना बात को और मुझे आंसर देना ठीक से। मैं आपको बेवकूफ बनाऊंगा, बनना नहीं है, ठीक है? वादा करो मैं आपको बातों में घुमा के तुम्हारा नुकसान करूंगा, तो तुम्हें बेवकूफ बनना नहीं है। अरे सर आप यहां गलत बोल रहे हो। <clears throat> आपने एक एफडी करवाई एक लाख रुपए की, एट परसेंट इंटरेस्ट पे एफडी करवाई वन फोर ट्वेंटी टू को, जिस पर आपको इंटरेस्ट कितना मिलेगा? एट परसेंट पर एनम मिलेगा। तो मुझे ये बताओ कि जब एक साल बीत जाएगा तो एफडी के कितने पैसे आपको मिलेंगे? पहले तो ये बताओ आपके एफडी के पैसे मिलेंगे कितने आपको? जब एक साल बीत जाएगा तो एक लाख की एफडी के कितने पैसे मिलेंगे आपको? आपको एक लाख आठ हजार रुपए मिलेंगे, क्योंकि इस पर आपको ब्याज भी ऐड होके मिलेगा। मैं आपके पास आ गया फर्स्ट ऑफ अक्टूबर ट्वेंटी टू को और मैंने आपसे कहा बच्चे please sell me your FD. अब आप कहेंगे सर एफडी बिकती थोड़ी ना है। मैंने कहा कोई बात नहीं, अनकोटेड है, लेकिन मैं आपसे <clears throat> बात करता हूं। मैंने कहा बेटा वो एफडी मेरे को आप दे दो, और आपको मैंने कहा कि आपने कितने की एफडी खरीदी थी? एक लाख की। मैंने कहा I will pay you वन लाख, क्योंकि आपने वन लाख ही शुरू में पे किए थे, वन लाख ही यहां पर आपको मैं दे देता हूं, तो आप मेरे को अपनी एफडी दे दो। आप में से कौन कौन सा बच्चा अपनी एफडी मुझे देना चाहता है? दुर्गेश लद्दा वो कह रहे हैं हाँ हाँ ठीक है, एक लाख रुपए में बात हो गई है। हालांकि बहुत सारे बच्चे नहीं मान रहे हैं, तो कह रहे हैं ऐसे कैसे, ऐसे कैसे, ऐसे कैसे। <clears throat> एक, एक बच्चा तो मान गया था कि हाँ मैं आपको एक लाख रुपए में एफडी दे दूंगा। भाई साहब, क्या यहां तक के ब्याज को जो आपने अर्न किया है, बैंक तो आपको देगा नहीं, क्योंकि बैंक ने तो आखिरी में देना है। ये चार हजार का ब्याज आप किससे चार्ज करोगे? <clears throat> क्योंकि ये तो आपका बनता है ब्याज, बैंक तो आपको देगा नहीं, बैंक तो देगा उस आदमी को जिसके पास एफडी होगी। तो आप मुझसे चार्ज करोगे। तो मुझे ये बताओ, मुझसे आपको कितने पैसे लेने हैं? How much money you want? आप मुझसे एक लाख चार हजार मांगोगे। आप एक लाख चार हजार जो मांगोगे, क्या ये सहित इंटरेस्ट है? <clears throat> फटाफट से बताओ, क्या एक लाख चार हजार सहित इंटरेस्ट है? भाई इंटरेस्ट भी इसमें आ चुका है। The answer is yes. <clears throat> क्या मैं इसे अंग्रेजी में ये लिख दूं, कम इंटरेस्ट, कि मैंने इन्वेस्टमेंट खरीदी, मैंने खरीदी, आपने बेची है ना, मैंने खरीदी, मैंने एक लाख चार हजार की इन्वेस्टमेंट खरीदी, कम interest. What does cum interest means? कम का मतलब क्या हुआ? कम वर्ड बना है क्यूमुलेटिव से। क्यूमुलेटिव मतलब होता है जुड़ा होना, इंक्लूडेड। इसका मतलब क्या एक लाख चार हजार कम इंटरेस्ट है? The answer is yes. <clears throat> अच्छा ये बताओ, मैं ये कह सकता हूं कि मैंने एक लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट खरीदी है एक्स इंटरेस्ट। इंटरेस्ट का लेन देन पक्का होगा, उसके बगैर बात नहीं होगी, बट बोलचाल की बात कर रहा हूं। मैंने कहा मैंने एक लाख की इन्वेस्टमेंट खरीदी एक्स इंटरेस्ट, तो what does word ex means? Ex मतलब विदाउट इंटरेस्ट, बिना इंटरेस्ट के एक लाख की खरीदी, ब्याज सहित मैंने एक लाख चार हजार की खरीदी। यहां तक आपको मेरी बात समझ में आती है? <clears throat> तो एक्स और कम का यह मतलब होता है। मैं अपने पास अब इससे कनेक्टेड प्रैक्टिकल पार्ट अब स्टार्ट कर रहा हूं। तो अब आप पहला एग्जाम्पल ले रहे हैं। अभी तक मैंने सब थ्योरी पढ़ाई है, पहली क्लास आपकी लगभग सारी थ्योरी में ही चली गई, लेकिन दोस्त थ्योरी अच्छे से समझी होगी तो प्रैक्टिकल कनेक्ट होगा आपका।
आइए <clears throat> लिखें example. Ram purchased 1000 9% debentures of X Limited at rupees <clears throat> 102 come interest, face value rupees 100 each, date of purchase 1st October 22, date of interest 31st March and 30th June and 31st December. ये आपकी इंटरेस्ट की डेट्स हैं। और मैंने साथ में कह दिया स्टैंप ड्यूटी आधा percent on cost, commission on purchase दो percent on cost, generalise transaction. Question लिख लेंगे तो बताएंगे। हाँ अमीषा, अभी आप इधर फिर देखिएगा, वही चर्चा यहाँ पर भी आएगी। पीयूष <clears throat> एक्स और कम यहाँ पर भी आएगा। अभी हम यही चर्चा करेंगे, एक्स कम और ये सब बातें करेंगे। हर्ष, पहले आप क्वेश्चन लिख लें, मैं अभी डिस्कशंस कर रहा हूं अपने पास। क्वेश्चन लिख लेंगे तो मुझे बताएंगे। सिद्धि ने लिख लिया, मनन ने लिख लिया, रिश्ता ने लिख लिया, रनीशा ने लिख लिया, चलो सब ने लिख लिया। <clears throat> तो हम इस क्वेश्चन का आंसर भी प्रॉपरली निकालेंगे, प्रेजेंटेशन करेंगे। और मैं अपने पास यहां पर कर रहा हूं अपना, <clears throat> ये हो गया सॉल्यूशन और ये मैंने कर दिया रफ वर्क। अब मैं यहां पर रफ वर्क कर रहा हूं, मैंने अपने बोर्ड पर इधर आकर रफ वर्क कर रहा हूं। मुझे ये बताओ, हम एक ईयर ड्रॉ कर रहे हैं 22-23, तो 22 23 ये हमारा ईयर है। <clears throat> क्वेश्चन में लिखा है 110 22 को हमने 1009% डिबेंचर्स परचेज किए हैं एट 102 कम इंटरेस्ट। ये हमने परचेज किए हैं। कम इंटरेस्ट का क्या मतलब है? हाँ आयुष बेटा, ये क्लास भी आपके पास गूगल ड्राइव पर होगी। आप अगर मान लो आप नहीं अटेंड कर रहे हैं तो आप बाद में गूगल ड्राइव से डाउनलोड करके कर सकते हैं। तो आपने 1000 डिबेंचर्स खरीदे 102 रुपए के। मुझे मल्टीप्लाई करके बताना, 1000 डिबेंचर खरीदोगे 102 रुपए के तो कितना हो गया? 102,000। ये बताओ क्या ये इंटरेस्ट सहित है या इंटरेस्ट के बगैर है? तो वर्ड एक्स और कम का मतलब ये होता है कि अगर कम है तो इसके अंदर इंटरेस्ट जुड़ा हुआ है, और अगर ये एक्स है तो इंटरेस्ट जुड़ा हुआ नहीं है। और अगर कुछ भी ना लिखा हो, मान लो कुछ भी ना लिखा हो, लिखा मैंने 102 का परचेज किया, तो आप एज्यूम करते हो कि वो एक्स इंटरेस्ट है। ओके, इसका मतलब आपको अगर कुछ नहीं लिखता है तो आप हमेशा एक्स इंटरेस्ट की अजम्पशन लेते हो। ये सब अजम्पशंस मैं लिखवाऊंगा, ठीक है, चिंता नहीं करनी है, all the points will be noted down. तो ये हमने कम इंटरेस्ट खरीदा। अब मुझे ये बताओ इस सवाल में इंटरेस्ट की डेट्स कौन कौन सी हैं? Please tell me what are the interest dates. तो इंटरेस्ट की डेट्स चेक करिए, थर्टीएथ जून, अक्टूबर से पहले थर्टीएथ जून आएगा, उसके बाद एक थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर भी आएगा, थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर भी आएगा। मेरा ये कहना है कि हमने ये इन्वेस्टमेंट यहां पर परचेज किए हैं, यहां पर परचेज किए हैं, तो ये बताओ ये इंटरेस्ट हमें मिला होगा या पुराने बंदे को मिला होगा जो ओनर था, यानी एक्स ओनर किसको मिला होगा, ये इंटरेस्ट किसको मिला होगा? तो ये इंटरेस्ट तो जो प्रीवियस ओनर था वो ले चुका होगा। ये इंटरेस्ट किसको मिलेगा? ये वाला इंटरेस्ट हमने यहां शेयर डिबेंचर्स खरीद लिए हैं, ये इंटरेस्ट किस, किसे मिलेगा? ये हमको अब हम, हम रिसीव करेंगे अपने पास। ये बताओ कि यहां पर जब इंटरेस्ट मिलेगा तो आपको कहां से कहां तक का इंटरेस्ट मिलना चाहिए? आपको तो यही वाला इंटरेस्ट मिलना चाहिए ना, आपका तो इतना इंटरेस्ट बनता है। आपको कितना इंटरेस्ट मिलना चाहिए? आपको तो सिर्फ ए इंटरेस्ट मिलना चाहिए, जो ये बनता है वो आपका इंटरेस्ट है। ये वाला इंटरेस्ट बताओ किसको मिलना चाहिए?
ये इंटरेस्ट जो बी है ये किसे मिलना चाहिए? यहां तक का तो प्रीवियस ओनर इंटरेस्ट ले चुका, लेकिन उसके बाद से लेकर डेट ऑफ सेल तक का ये इंटरेस्ट तो प्रीवियस ओनर को मिलना चाहिए। बट कंपनी जब यहां इंटरेस्ट देती है तो वो उसका बंटवारा नहीं करती है, वो कहती है मुझे नहीं पता कि ये तुम दोनों ने कब ट्रांजैक्शन करी और किसका क्या ब्याज है। कंपनी कहती है मैं तो सारा का सारा छह महीने का ब्याज, सारा का सारा छह महीने का ब्याज तुम्हें पे कर दूंगी। क्या मुझे ये बताओ, मैं अपना चेहरा बना रहा हूं तो अपने चेहरे में क्या मेरी स्माइल बढ़ गई है? फटाफट से बताओ मेरे को मेरी स्माइल क्यों बढ़ गई है? मैंने कहा अरे मेरे को ए भी मिलेगा और मेरे को बी भी मिलेगा, तो मेरी स्माइल तो बढ़ गई है। तो उदास बताओ कौन हो गया? अब अरे इसके अंदर देखें तो कौन उदास हो रहा है? प्रीवियस ओनर। वो कह रहा है भाई साहब ये क्या हुआ, जो इंटरेस्ट बनता था वो इंटरेस्ट तो मेरा था, बी इंटरेस्ट तो मेरा था, वो ले गया कोई और। जब बी को पहले ही पता है तो जानते हो बी क्या करता है, वो यहीं पे ही कहता है कि मेरे को इसमें ब्याज भी पे करो। तो क्या ऑलरेडी जब यहां ट्रांजैक्शन होती है तो interest B gets paid by us to previous owner. इसका मतलब हम प्रीवियस ओनर को वहां तक का ब्याज पे करके काम खत्म कर देते हैं। <clears throat> तो अब मुझे फटाफट से ये बताओ, अगर मान लीजिए ये वाले ब्याज को निकालें तो मुझे आप बता सकते हो ये ब्याज का अमाउंट कितना होगा? अगर एक हजार डिबेंचर्स हैं, आपको पता है ब्याज किस पर कैलकुलेट किया जाता है? ब्याज पेड अप वैल्यू या फेस वैल्यू पर कैलकुलेट किया जाता है, यानी कि हंड्रेड रुपीज पर ब्याज कैलकुलेट होता है। यानी ब्याज की कैलकुलेशन किस पर होगी? जो आपने अपने पास फेस वैल्यू रखी हुई थी। Nine percent is the rate of interest. कितने दिनों का ब्याज यहां पर आएगा? तीस जून तक का ब्याज तो लग गया था, तो जून के बाद जुलाई, अगस्त, सितंबर, एक अक्टूबर तो अलग हो गया, तो थ्री बाय ट्वेल्व, तो कितने महीने का ब्याज हो गया कैलकुलेट कर लीजिए। <clears throat> जितने महीने का ब्याज हो गया वो अमाउंट आ गया two two five zero, two two five zero. तो क्या ये अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट हम पे कर देंगे प्रीवियस ओनर को? यस। तो अगर हम यहां पर पे कर देंगे तो हमें भी नुकसान नहीं होगा। क्या ये बाद में हमें रिकवर हो जाएगा? फटाफट से बताओ, क्या बी अमाउंट हम बाद में लेटर ऑन कंपनी से रिकवर कर लेंगे? द आंसर इज यस, हम रिकवर कर लेंगे। ये बताओ ये बाईस सौ पचास रुपए क्या एक लाख दो हजार में जुड़े हुए हैं कि नहीं जुड़े हुए हैं?
ये 2250 भी क्या इसमें जुड़े हुए हैं कि नहीं जुड़े हुए हैं? जुड़े हुए हैं। तो मेरा सवाल ये है कि एक लाख दो हजार रुपए में क्या मैं कह सकता हूं 2250 रुपए तो ब्याज के पेमेंट हैं, और जो हमने इन्वेस्टमेंट के लिए पे किया है वो अमाउंट कितना होगा? एक लाख दो हजार में ब्याज हटा दो तो 99750 बादल 99750 ये एक्चुअल में इन्वेस्टमेंट के लिए पे किया है। तो how much we paid? We paid rupees 99750 <clears throat> ये हमने पे किया है। अच्छा, अब ये बताओ, जब आप कोई चीज खरीदते हैं तो खरीदने के लिए क्या बीच में कमीशन एजेंट भी आ जाते हैं? वो आपको चीज बिकवाते हैं तो कमीशन एजेंट आते हैं, वो आपसे क्या मांगते हैं? वो कहते हैं भाई साहब कमीशन दो। Now you pay commission while purchasing. जब आप खरीदते हैं तो आप कमीशन पे करते हैं। कमीशन का रेट कितना मैंने बोला? कमीशन का रेट मैंने बोला 2%। किसके ऊपर 2% बोला? मैंने बोला कॉस्ट के ऊपर, लेकिन ये कॉस्ट का मतलब एएस 13 वाली कॉस्ट नहीं है। इस कॉस्ट का क्या मतलब है? इस कॉस्ट का मतलब है जितने पर ब्रोकर ने सौदा करवाया था, ब्रोकर ने सौदा कराया था 1,02,000 पर, तो 1,02,000 का 2%, this is the amount of commission जो आपसे चार्ज करेगा कौन? कमीशन एजेंट। वो कहेगा साहब मुझे इतने रुपए की कमीशन पे करो, 2040, ये मैं अपने पास कमीशन पे करूंगा। इतना ही नहीं, क्या आपको पता है हमारी सरकार जब भी आप शेयर, डिबेंचर, बॉन्ड खरीदते हैं तो सरकार हमको एक टैक्स लगा देती है, जैसे इनकम टैक्स होता है वैसे ही एक टैक्स लगाती है, खरीदने वाले पे टैक्स लगाती है। उस टैक्स का नाम है स्टैंप ड्यूटी। उसका क्या नाम है? Stamp duty. ये सरकार टैक्स लगाती है। किस पर लगाती है? जब आप खरीदते हैं कोई चीज। आपके माता-पिता ने कभी प्रॉपर्टी खरीदी हो और आपने देखा हो तो आपको पता है आपके माता-पिता ने स्टैंप ड्यूटी पे की थी खरीदने के लिए। जब आपने कोई प्रॉपर्टी खरीदी तो आपको स्टैंप ड्यूटी देनी पड़ती है। वो होता है ना जिसमें नोट छपा होता है, वो स्टैंप पेपर्स होते हैं, उनसे स्टैंप पेपर से उनको ड्यूटी पे करनी पड़ती है। सरकार ने कहा हम आधा परसेंट की ड्यूटी लगाएंगे ऑन कॉस्ट। क्या ये कॉस्ट का मतलब एएस 13 वाली कॉस्ट है? The answer is no. यहां स्टैंप ड्यूटी किस पर कैलकुलेट होती है? ये आधा परसेंट कैलकुलेट होती है always on ex interest value. What is ex interest value? 99750। यानी ये स्टैंप ड्यूटी हमेशा किस पर होती है? फटाफट से बताओ।
स्टैंप ड्यूटी हमेशा एक्स इंटरेस्ट पे होती है। कमीशन किस पर होती है? कमीशन कोर्ट पर होती है। कोर्ट का मतलब क्या है? अगर कम पे खरीदा तो कम पर होगी, अगर एक्स पे खरीदा तो एक्स पर होगी। इसका मतलब ब्रोकर ने सौदा किस पे करवाया? ब्रोकर कम इंटरेस्ट पे सौदा कराएगा, कम इंटरेस्ट पे आएगी। ब्रोकर एक्स इंटरेस्ट पे सौदा कराएगा तो उस पर कराएगी। <clears throat> इसके अलावा और कोई खर्चे तो है नहीं। ये अमाउंट कितना निकला है? 498, 498। तो मुझे बताओ आपकी फाइनल कॉस्ट क्या पड़ गई? निन्यानवे सात सौ पचास प्लस दो हजार चालीस प्लस फोर हंड्रेड नाइंटी एट, तो आपकी कॉस्ट क्या पड़ गई? आपकी कॉस्ट हो गई एक लाख दो हजार तीन सौ रुपए। क्या आपने इसके अलावा बाईस सौ पचास रुपए का ब्याज भी पे करना है? द आंसर इज यस, इसके अलावा ब्याज भी पे करना है। तो हम जब इसकी जनरल एंट्री डालेंगे तो एंट्री क्या बनेगी, मैं आपको लिखवा रहा हूं, आप लिखना स्टार्ट करेंगे। आप कहेंगे हमने इन्वेस्टमेंट्स खरीदी, इन्वेस्टमेंट इन 9% डिबेंचर, ऐसे नाम लिखा जाएगा, इन्वेस्टमेंट्स इन 9% डिबेंचर। कितने की खरीदी? One lakh two thousand three hundred. One lakh, और बच्चे कह रहे हैं ये 228 है, ओके तो 228 कर दो उसको, तो one lakh two thousand two twenty eight. इसके अलावा क्या हम इंटरेस्ट भी पे कर रहे हैं? हाँ, इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट्स, हमने इंटरेस्ट भी पे किया बाईस सौ पचास रुपए। तो मुझे ये बताओ, ये हमने एंट्री डाल दी टू बैंक, तो दिस इज माई परचेज एक लाख चार हजार। अमाउंट देखो कितना आता है <clears throat> टोटल। हाँ अमीषा भी एक एक करके कर, रिपीट करेंगे, पहले एक बार इसको पूरा कर लेने दो। तो ये कितना हो गया? दिस इज आठ, दिस इज पाँच दो सात चार, one lakh four thousand four hundred and seventy eight rupees. This is the cost. Narration लिखेंगे being investments purchased, being investment purchased. ये हमने अपनी इन्वेस्टमेंट्स को खरीद लिया। आज डेट कौन सी है? आज डेट है वन टेन ट्वेंटी टू। ये आपकी जनरल एंट्री होती है। <clears throat> अब हम इसको एक बार रिपीट भी करना चाहेंगे, पहले मुझे बताइए आपने लिख लिया हो तो हम तभी रिपीट करना स्टार्ट करेंगे। हाँ सुमित्रा एक एक करके पहले लिख लिया हो सुमित्रा तो बताओ, फिर मैं रब कर सकता हूं ना, बीच बीच में चीजों को रब कर सकता हूं। हिमांशु, चेष्टा, <clears throat> ओम, इन्होंने लिख लिया, सचिन ने भी लिख लिया, मनन ने भी लिख लिया, विनायक ने भी लिख लिया, अन्वी ने भी लिख दिया। <clears throat> चलिए जी, तो मैं इसका प्रिंट आउट ले रहा हूं ताकि मुझे रब करना हो तो रब भी कर दें। <clears throat> देखो, पहली बात तो ये समझो, <clears throat> जब आप फोन खरीदते हैं तो क्या फोन खरीदते हैं तो फोन खरीदने पे आपको जो फोन पर परचेज प्राइस है वो पैसे देने पड़ते हैं, क्या साथ में टैक्स भी लग जा, लग जाता है? क्या आपको टैक्स भी पे करना पड़ता है? <clears throat> आपको टैक्स भी लग जाता है। और अगर वो आईफोन हो तो क्या आपको अडेप्टर भी लेना पड़ता है साथ में? अगर वो आईफोन हो तो क्या अडेप्टर भी लेना पड़ जाता है उसके लिए? तो आपको अडेप्टर भी लेना पड़ जाता है। तो इसका मतलब आप जब आईफोन खरीदते हैं तो आपके पास वेरियस एलिमेंट्स होते हैं कॉस्ट के, ये भी पैसा लगेगा, ये भी लगेगा, ये भी लगेगा, बात समझ में आती है। अब सवाल ये है कि आईफोन तो आपका बड़ा एक रिलेटेड एग्जांपल था, मैंने इन्वेस्टमेंट करी है इन बॉन्ड्स। तो मैं आपको पहले तो ये बताता हूं, जब आप इनको परचेज करते हो ना, तो आपको पहले तो अपने दिमाग में अच्छी तरह डालो कि जब आप बॉन्ड परचेज करेंगे प्रीवियस ओनर को पैसे देने पड़ेंगे, प्रीवियस ओनर को आपको उसके लिए परचेज के पैसे देने पड़ेंगे। क्या बिल्कुल ठीक? वो आपसे पैसे मांगेगा कि नहीं मांगेगा? बोलेगा साहब मैं आपको कुछ बेच रहा हूं तो पैसे दो मुझे उसके बदले में। तथा <clears throat> मैं आपसे कह रहा हूं प्रीवियस ओनर वो अपना इंटरेस्ट भी मांगता है। बताओ ये कौन सा इंटरेस्ट मांगता है? जो उसके हक का इंटरेस्ट था उसे मिलना चाहिए था, पर उसे मिलेगा नहीं क्योंकि कंपनी उसको पे नहीं करेगी, because the owner will get change, now the new owner will get the interest. तो ये बात अपने दिमाग में अच्छी तरह डालो, प्रीवियस ओनर इंटरेस्ट भी मांगता है। ये बात आपको थोड़ी अजीब लग रही है, लेकिन मैं यही तो बताना चाहता हूं, तुमने एफडी जब मुझसे बेची थी तो बताओ एक लाख चार हजार की क्यों बेची थी? यही तो कारण समझाया था कि वाई यू आस्क्ड फॉर एक लाख चार हजार, क्योंकि आपने कहा शर्मा जी एफडी तो तुम्हारी हो गई, तो ब्याज तो सारा तुम्हारा हो गया, तो इसके इंटरेस्ट जो आज तक का बनता है वो तो आप ही लोगे। इसका मतलब प्रीवियस ओनर हमेशा हमसे इंटरेस्ट मांगता है, वो जरूर लेता है, ऑलवेज लेता है। थर्ड, <clears throat> आप कोई चीज खरीद रहे हैं तो कमीशन एजेंट इन्वॉल्व है। क्या कमीशन एजेंट कमीशन मांगते हैं? कमीशन एजेंट आपसे कमीशन मांगते हैं। तो भाई खरीदने पर तुम्हें यह भी खर्च करना पड़ेगा, यह भी खर्च करना पड़ेगा, यह भी खर्च करना पड़ेगा। इसके अलावा, इसके अलावा मोदी सरकार एक स्टैंप ड्यूटी भी लगा देती है।
वो कह रही है साहब आपको हम टैक्स भी लगाएंगे, इसका मतलब ये टैक्स भी आएगा। हाँ शौर्य, ये एक्रूड इंटरेस्ट ही वो हमसे मांग रहा है, कह रहा है यहां तक का एक्रूड इंटरेस्ट मुझे पे कर दो, क्योंकि now you will be receiving it later on, pay me my interest. Okay, इसका मतलब वो स्टैंप ड्यूटी भी मा-, मांगते हैं। स्टैंप ड्यूटी हमेशा किस पर मांगी जाती है? एक्स इंटरेस्ट। इसका मतलब मोदी सरकार कहती है जो ये वाला प्राइस है ना, अदर देन इंटरेस्ट, इसके ऊपर वो हमसे स्टैंप ड्यूटी मांगते हैं। क्या आपको मेरी बात समझ में आती है? हम प्रीवियस ओनर को इंटरेस्ट भी पे करते हैं, क्या मोदी सरकार इस पर स्टैंप ड्यूटी मांगती है? The answer is no. वो कहती है तुमने जो चीज खरीदी है उस पर स्टैंप ड्यूटी दो, तुमने जो ब्याज दिया उस पर नहीं। <clears throat> आदित्य, इसके अलावा क्या और भी कोई खर्चे हो सकते हैं? कुछ और भी खर्चे हो सकते हैं। मैंने आपको सवाल में अदर्स तो बताई नहीं, इसलिए उसको भूल जाओ, अदर्स को बाद में ले लेंगे। ये चार चीजें इसमें आती हैं। हमारा ए एस थर्टीन कहता है ये कॉस्ट है, ये कॉस्ट है और ये कॉस्ट है। क्या आपको मेरी बात समझ में आती है? तीन चीजें कॉस्ट है और हमने इन तीन चीजों को ही अपने पास अलग-अलग करना है। अब आपको सवाल में मैंने लिख कर दिया, मैंने कहा हमने खरीदे हैं एक हजार bonds at the rate of one zero two, ये आ गया एक लाख दो हजार और ये कम इंटरेस्ट है। तो मुझे फटाफट से बताओ क्या इसमें इंटरेस्ट जुड़ा हुआ है? इसमें इंटरेस्ट जुड़ा हुआ है। क्या इंटरेस्ट की पेमेंट कॉस्ट है? फटाफट से बताओ, क्या इंटरेस्ट की पेमेंट कॉस्ट है? नहीं, वो कॉस्ट नहीं होती है। तो इसका मतलब पहले इसको स्प्लिट करना पड़ेगा कि इसमें से इंटरेस्ट का पार्ट अलग कर दो। तो मुझे ये बताओ, हमारा इंटरेस्ट जो बनता था प्रीवियस ओनर का, एक हजार डिबेंचर्स हैं, इंटरेस्ट हमेशा किस पर कैलकुलेट होता है? फेस वैल्यू पर कैलकुलेट होता है। रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है? नाइन परसेंट है। ये बताओ प्रीवियस ओनर का इंटरेस्ट कितना बनता होगा? आपने एक दस को कोई चीज खरीदी है, प्रीवियस ओनर ने जून का ब्याज तो ले लिया होगा ना? फटाफट से बताओ, प्रीवियस ओनर ने जून तक का ब्याज तो रिसीव कर लिया होगा, उसे कितने महीने का ब्याज भी मिलना चाहिए था? जुलाई का, अगस्त का, सितंबर का। एक अक्टूबर से तो हम मालिक हो गए, उसे नहीं मिलना चाहिए था। तो कितने महीने का इंटरेस्ट उसे मिलना चाहिए था? तीन महीने का। ये प्रीवियस ओनर का इंटरेस्ट बनता है। How much it is? It is two two five zero, it is two two five zero. तो इसका मतलब ये हो गया बिना ब्याज के तुम कितने पैसे पे कर रहे हो? तुम बाईस सौ पचास रुपए ब्याज के पे कर रहे हो, बिना ब्याज के तुम कितने पैसे पे कर रहे हो? इसमें से माइनस कर दोगे तो बिना ब्याज के पैसे निकल आए ninety nine thousand seven seven fifty. लेकिन सरकार ने कहा हम स्टैंप ड्यूटी भी लगाएंगे। बताओ, सरकार ने कहा ड्यूटी लगाएंगे कितनी? आधा परसेंट। सरकार ड्यूटी हमेशा किस पर लगाती है? एक लाख दो हजार पर या परचेज के प्राइस पर? सरकार कहती है तुमने जो खरीदा उस पर टैक्स लगाऊंगी। ब्याज कोई खरीदा थोड़ा ना, ब्याज तो लेन देन हुआ है। खरीदा तो तुमने निन्यानवे सात सौ पचास है, तो निन्यानवे सात सौ पचास पर मोदी सरकार क्या करेगी? टैक्स लगा देगी। कितना टैक्स बन गया? फोर हंड्रेड नाइंटी एट रुपीज। ये आपने चार सौ अट्ठानवे रुपए का टैक्स दे दिया। अब बीच में कमीशन एजेंट आ गया, कह रहा भाई साहब मैंने सौदा करवाया था, मुझे दो परसेंट पे करो। वो ब्रोकर किस पे कमीशन मांगता है? वो एक्स पे नहीं मांगता, वो कम पे नहीं मांगता, वो कहता है मैंने सौदा किस पे कराया था। पढ़ो, ब्रोकर ने सौदा कम इंटरेस्ट करवाया था कि एक्स इंटरेस्ट करवाया था? ब्रोकर जिस पे सौदा कराएगा भाई साहब वो तो कमीशन उस पे लेगा। वो कहेगा मैंने सौदा एक्स पे कराया तो एक्स पे कमीशन लूंगा, मैंने सौदा कम पे कराया तो कम पे कमीशन लूंगा। जिस पर सौदा हुआ है तो बताइए सौदा किस पर हुआ है? कम इंटरेस्ट पे हुआ है, तो कम इंटरेस्ट वैल्यू कितनी है? एक लाख दो हजार। तो एक लाख दो हजार के ऊपर दो परसेंट कमीशन लगाएगा वो, तो कमीशन ये भी आपको पे करनी पड़ेगी। अब मेरा सवाल ये है, व्हाट इज द कॉस्ट? आपकी लागत क्या आई? आपने इतना पैसा दिया खरीदने का, इतना पैसा ब्रोकर को दिया, इतना पैसा मोदी सरकार को दिया, तो व्हाट इज योर कॉस्ट? ये आपकी कॉस्ट आ गई। हम इन्वेस्टमेंट को किस पर रिकॉर्ड करेंगे? कॉस्ट पर रिकॉर्ड करेंगे। एक लाख दो हजार दो सौ अट्ठाईस रुपए। ये कॉस्ट नहीं है, पर पे तो ये भी करना पड़ा ना, ब्याज भी पे करना पड़ा। तो जो ब्याज है उसे ब्याज के ACCOUNT में डालेंगे कि आपने इतना ब्याज पे कर दिया, तो ब्याज पे करोगे तो ब्याज ACCOUNT डेबिट टू बैंक, बस बात खत्म। <clears throat> ये गलत हो गया क्या? दो सौ अट्ठाईस मैंने गलत लिखा है, ठीक तो लिखा हुआ है मैंने वन जीरो टू टू, कोई कैलकुलेशन मिस्टेक कर रखी है क्या हमने यहां पर? <clears throat> वन जीरो टू टू एटी एट, ओके टू एटी एट कर दो जी, ये टू एटी एट है तो ये लीजिए टू एटी एट कर दो, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, अब तो थोड़ा फर्क आ गया। ओके <clears throat> तो मुझे ये बताओ क्या ये कॉम्प्लेक्स है? तो आप इसे कॉम्प्लेक्स नहीं बोल सकते, it is not at all complex, बस आपके लिए नया था और तो कुछ भी नहीं था इसके अंदर। क्या मैं एक सवाल आपको दूं करने के लिए, आप करेंगे? एक सवाल <clears throat> आपके लिए, ठीक है ना? आप ट्राई करके देखिएगा और उसके बाद मुझे बताइएगा। <clears throat> लो भाई, तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं पारस की। अब हमने नाम कहां से लिया? अपने स्टूडेंट का नाम ले लिया। Paras purchased on first September 2022। क्या परचेज कर लिए? 508% bonds of X limited at the rate of 97। अगर मैं कुछ भी नहीं लिखूंगा तो क्या मतलब हुआ? ये एक्स इंटरेस्ट है या कम इंटरेस्ट है? हाँ युवल, आपने कोई रफ वर्क नोट नहीं करना था, मैं आपको अपने पास अब जब कराऊंगा तो आप फिर से यहां नोट कर सकते हैं, ठीक है। <clears throat> तो अगर कुछ नहीं लिखूंगा तो ये एक्स इंटरेस्ट है, मैं फिर भी लिख देता हूं एक्स इंटरेस्ट। ओके, मैं फिर भी फॉर योर क्लैरिफिकेशन मैंने लिख दिया एक्स इंटरेस्ट। आगे लिखना कमीशन 2%। ये बताओ कमीशन 2%, अगर ब्रोकर ने सौदा एक्स इंटरेस्ट कमाया तो क्या कमीशन ब्रोकर 2% किस पर लेगा? एक्स इंटरेस्ट पर लेगा कि कम पर लेगा? फटाफट से बताओ। ब्रोकर ने सौदा कराया, 2% कमीशन मांग रहा है, वो किस पर कमीशन लेगा? अगर ये सौदा एक्स इंटरेस्ट हुआ है तो कमीशन एक्स इंटरेस्ट पे लगेगी। ब्रोकर जो मेहनत करेगा उसी के तो पैसे लेगा ना, अगर उसने सौदा एक्स इंटरेस्ट करवाया तो एक्स की बात हो गई। <clears throat> अच्छा, इसके अलावा स्टैंप ड्यूटी 1%, ये बताओ ये 1% किस पर होगा? एक्स पर होगा या कम पर होगा या हमेशा एक्स पर होगा? जो स्टैंप ड्यूटी है ये किस पर होगा? ये हमेशा एक्स इंटरेस्ट पर होगा, क्योंकि मोदी सरकार को कोई मतलब नहीं है ब्रोकर सौदा किस पर करा रहा है, ये हमेशा किस पर लगाएगा? Always on x interest. इसके अलावा मैंने कहा कोई अदर एक्सपेंसेस भी हो गए, 500 रुपए के अदर एक्सपेंसेस हो गए, कुछ भी हो सकता है, आप ये नहीं कह सकते खरीदने पे कोई वकील से बात करनी पड़ी, वकील ने 500 रुपए मांग लिया हमसे, तो ये अदर एक्सपेंसेस भी हमारे पास आ गए। <clears throat> डेट ऑफ इंटरेस्ट 31 March and 30 September each year. ये मैंने आपको ब्याज की भी डेट्स बता दी कि ब्याज की डेट्स ये हैं, और मैंने आपसे कह दिया <clears throat> जनरलाइज, आपने इसे जनरलाइज करना है। अब हम रफ वर्क नहीं करेंगे, अब हम प्रॉपर वर्क यहीं पर करेंगे। तो आप अगर तैयार हो तो मुझे बताइए, <clears throat> अगर आप तैयार हो तो मुझे बताइए, कोई रफ वर्क नहीं, अब हम अपने पास स्टार्ट कर रहे हैं। ओके, <clears throat> सबसे पहले यहां लिखो working note number 1, calculation of cost. क्या आपको जनरल एंट्री में कॉस्ट चाहिए?
हाँ चाहिए। तो पहला वर्किंग नोट बनेगा कि कॉस्ट क्या है। <clears throat> हाँ पीयूष कह रहा है अगर डेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं दिया हुआ होगा तो पीयूष हमेशा दिया होगा, नहीं दिया होगा तो 31 मार्च मान लेंगे, हालांकि ऐसा एक भी क्वेश्चन आपको नहीं मिलेगा। ओके, बाकी फिर भी आपका आंसर अगर मैं बताऊं तो ईयर एंड मान लेते हैं हम लोग। कैलकुलेशन ऑफ कॉस्ट, तो क्या आप तैयार हैं कॉस्ट को निकालने के लिए? मुझे ये बताओ हमारा परचेज प्राइस क्या है, ये आपने कॉपी करना है। आपने 500 बॉन्ड खरीदे हैं, बताना एक बॉन्ड कितने का है। हर्षा कह रहे हैं क्या वर्किंग नोट बाद में नहीं बनेगा? हर्षा वर्किंग नोट कहीं भी बनाया जा सकता है, पहले भी बना सकते हैं, बाद में बना सकते हैं, बीच में भी बना सकते हैं। ओके, तो आपने खरीदा है 97 रुपीस का, आपने 500 चीजें खरीदी, एक चीज 97 की है, तो आपकी टोटल प्राइस क्या हो गया? 48,500। अच्छा, इसमें इंटरेस्ट जुड़ा हुआ है कि नहीं जुड़ा हुआ? <clears throat> 48,500 में इंटरेस्ट जुड़ा हुआ है कि नहीं जुड़ा हुआ? इसमें इंटरेस्ट जुड़ा हुआ नहीं है। <clears throat> दिस इज एक्स इंटरेस्ट। अगर ये पहले ही एक्स इंटरेस्ट है <clears throat> तो क्या दोबारा इंटरेस्ट घटेगा इसमें? This is my question to you. जो पहले ही एक्स इंटरेस्ट है, क्या इसमें दोबारा से फिर इंटरेस्ट घटाओगे? अब थोड़ा ना घटाओगे। पिछली बार तो कम इंटरेस्ट था तो हटाना पड़ा था, ये पहले ही आपके पास क्या है? ये एक्स इंटरेस्ट है। अब मुझे ये बताओ, इसके ऊपर कमीशन भी तो लगेगी। बताओ कमीशन 2% ब्रोकर किस पर लेगा? <clears throat> फटाफट से बताओ, ब्रोकर 2% कमीशन किस पर लेगा? वो 48,500 पर लेगा। 48,500, तो कमीशन का अमाउंट कितना आ गया? तो 970 रुपीस का वो कमीशन लेगा। इसके अलावा स्टैंप ड्यूटी बताना कितनी आएगी? <clears throat> स्टैंप ड्यूटी आ गई 1%। किसके ऊपर? 1% किस पर लगेगी स्टैंप ड्यूटी? 1% ऑन 48,500, दिस इज इक्वल टू 485। क्या कोई और भी खर्चे हुए हैं? कोई वकील ने पैसे मांग लिए थे आपसे, लीगल एक्सपेंसेस, क्या कोई खरीदने पर और भी एक्सपेंसेस हुए हैं? हाँ, अदर एक्सपेंसेस भी हुए हैं। कितने के हुए हैं? 500 रुपए के। मुझे बताओ आपका कॉस्ट कितने का पड़ा? क्या बोलते हो भाई साहब, मुझे कितने का पड़ा? मैं खरीदा इस सामान को कितने का पड़ा? पड़ा वर्ड बोलते हो कि नहीं बोलते हो? हम लोग दिल्ली में तो बोलते हैं कि मुझे इतने का पड़ा ही है, तो तुम नहीं बोलते हो क्या? फोर्टी थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड चार सौ पचपन रुपए मुझे ये इन्वेस्टमेंट इतने रुपए की पड़ी, इतने रुपए मेरी लागत आई। ये बताओ क्या ब्याज मुझे अभी भी देना होगा कि नहीं देना होगा? ब्रोकर ने ब्याज का सौदा तो नहीं करवाया था, पर ब्याज का लेन देन अभी भी होगा। ब्याज का लेन देन तो अभी भी होगा, ब्याज थोड़ा ना छोड़ देंगे, ब्याज तो चलेगा ही चलेगा। <clears throat> अब मुझे ये बताओ ब्याज किस पर निकाला जाएगा? 500 डिबेंचर्स हैं, क्या आपको पता है अगर फेस वैल्यू ना लिखी हो तो फेस वैल्यू कितनी मानेंगे हम? <clears throat> अगर फेस वैल्यू ना लिखी हो तो डिबेंचर्स की, बॉन्ड्स की फेस वैल्यू कितनी लेते हैं हम लोग? हंड्रेड। और आपको पता है ब्याज किस पर निकाला जाता है? फेस वैल्यू पर निकालते हैं कि 97 पे? मैं कंफ्यूज हो गया, प्लीज टेल मी, क्या 97 पे ब्याज निकलता है कि फेस वैल्यू पे निकलता है? वो फेस वैल्यू पर निकलता है। रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है? रेट ऑफ इंटरेस्ट आठ परसेंट है। ये बताओ प्रीवियस ओनर हमसे ब्याज कहां से कहां का मांगेगा? तो ये बताओ, आपने एक सितंबर को कोई चीज खरीदी, एक सितंबर से पहले कौन सा ब्याज प्रीवियस ओनर ले चुका होगा? एक सितंबर बाईस से पहले कौन सी डेट आएगी? एक सितंबर बाईस से पहले इकतीस मार्च आई होगी। <clears throat> रिया गलत, ये देखो रिया इधर, <clears throat> आपने एक सितंबर को इन्वेस्टमेंट बाय की है, ठीक है, ब्याज की डेट कौन सी है? इकतीस मार्च और तीस सितंबर। तो प्रीवियस ओनर जो ब्याज लेता है रिया, वो आपसे ये वाला थोड़ा ना लेगा। बताओ रिया कौन सा वाला ब्याज लेगा, इससे पहले कौन सा ब्याज था? I hope you you are understanding. तो एक सितंबर से पहले कौन सी डेट आएगी? इकतीस मार्च आएगी। तो इसका मतलब यहां से लेकर यहां तक का इंटरेस्ट आपसे मांगेगा। I hope you got it कि आप अपने पास प्रीवियस इंटरेस्ट से लेकर डेट ऑफ ट्रांजैक्शन तक का इंटरेस्ट कैलकुलेट करोगे। तो ये कितने महीने हो गए? अब आप इसको कैलकुलेट करके बताओ कितने हो गए। अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर की तो पहली है, नंबर ऑफ मंथ हो गए फाइव, तो ये हो गया इंटू पांच बटा बारह। सॉल्व करें और मुझे बताएं कितना आ गया। कुछ बच्चे कह रहे हैं वन सिक्स सिक्स सेवन, कुछ कह रहे हैं थ्री सेवन फाइव जीरो, कुछ कह रहे हैं अठारह सौ अठारह और six one six six seven ज्यादा बच्चे कह रहे हैं। क्या मैं ये लिख दूं वन सिक्स सिक्स सेवन? ये नहीं, इतने रुपए का ब्याज हो गया। ओके, अब मुझे ये बताओ what will be my journal entry. हमने इन्वेस्टमेंट खरीदी है तो मुझे बताओ इन्वेस्टमेंट को रिकॉग्नाइज किस पर करते हैं? कॉस्ट पे। इन्वेस्टमेंट इन एट परसेंट बॉन्ड्स कितने रुपए डेबिट करूं? फटाफट से बताइए। इन्वेस्टमेंट इन एट परसेंट बॉन्ड कितने पर डेबिट करूं? कॉस्ट पे। कॉस्ट कितनी है? पचास हजार चार सौ पचपन। क्या आपने इसके अलावा कोई इंटरेस्ट भी पे किया है? क्या आपने इसके अलावा कोई इंटरेस्ट भी पे किया है? The answer is yes, we paid interest also. तो इंटरेस्ट कितना पे किया है? वन सिक्स सिक्स सेवन, ये आपने इंटरेस्ट पे किया है। क्रेडिट क्या कर देंगे अपने पास? To bank.
टोटल कितना हो गया? सात पाँच बारह, छः पाँच ग्यारह, एक बारह, चार पाँच छः चार दस ग्यारह, एक fifty two thousand one twenty two, बावन हजार एक सौ बाईस रुपए। नरेशन क्या लिखेंगे? बीइंग इन इन्वेस्टमेंट्स परचेज्ड। और डेट क्या लिखने वाले हैं इसके अंदर? डेट लिखने वाले हम इसके अंदर 1 सितंबर 2022। इस डेट को हमने ये इन्वेस्टमेंट खरीदी। क्या आपको कुछ कुछ समझ में आ रहा है कि हम बाजार में जब इन्वेस्टमेंट खरीदते हैं तो कैसे उसकी कॉस्ट को कैलकुलेट करते हैं और कैसे उसकी एंट्री डालते हैं? आगे जो इंटरेस्ट आएगा, हाँ प्रियांशा कह रहे हैं कि आगे जो इंटरेस्ट आएगा उसकी चर्चा हम करने वाले हैं कल, ठीक है। अभी जितना टाइम था हमने अपने पास उतना डिस्कस किया अपने पास, ठीक है। तो हमने ये बातें करी। <clears throat> आ, संदेश, फेस वैल्यू हंड्रेड रुपीज लेने का एक ट्रेडिशन है, कुछ नहीं लिखा तो फेस वैल्यू आप हंड्रेड लेते हो, शेयर की फेस वैल्यू दस लेते हो, डिबेंचर्स और बॉन्ड की हंड्रेड लेते हो। ओके संदेश, तो this is the basic assumption जो हम लेते हैं। एक अपनी कॉपी में टॉप पर नोट लिख दो, <clears throat> if question is silent on X oblique cum interest always assume, क्या लिखूं जी? अगर क्वेश्चन साइलेंट होगा तो क्या एज्यूम करेंगे अपने पास? तो आप अपने पास क्या एज्यूम करेंगे? अभी मैंने बताया था। <clears throat> तो आप उसे हमेशा क्या एज्यूम करेंगे? Always assume ex interest. Okay, face value hundred rupees लेते हैं, ये मुझे लगता नहीं इंपॉर्टेंट अजम्पशन है, ये आपको सबको पता है अच्छे तरह से, इसको लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है। हम इस पे और भी चर्चा करेंगे आपके साथ कब? कल। <clears throat> कुछ बच्चे सोच रहे होंगे सर कल तो टैक्स की क्लास स्टार्ट होनी थी, तो टैक्स की क्लास सितंबर से स्टार्ट करेंगे। अभी मैं सर से बात करके आपको एग्जैक्ट उनकी जानकारी दे दूंगा अपने पास, ठीक है। तो अभी हम कल आपको मिलेंगे राघव, कल यानी कि कल, कल, okay, not on Monday, tomorrow. तो हम कल मिलेंगे, कल सैटरडे है शायद ना, तो कल हम आपके साथ बात करेंगे और कल इस टॉपिक के अंदर और आगे करेंगे, ठीक है। <clears throat> राघव टाइम वही है सुबह सात बजे का, seven o'clock in the morning, seven to ten. आ, हम कौन सी कॉपी में लिख ले? दुर्गेश किसी भी कॉपी में लिख लो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, आपको प्रैक्टिस करनी है, जहां मर्जी लिख सकते हो, ठीक है। <clears throat> और हिमांशु कल कॉस्टिंग की क्लास साढ़े दस बजे से है ना, वो हमारी क्लास के बाद है, तो मेरी क्लास तो एज इट इज चलेगी, उसके बाद हमारी क्लास कॉस्टिंग की क्लास स्टार्ट होगी। आ, नोट्स इसके ऊपर हम कल लिखेंगे और जो लिखने वाले हैं इसका प्रिंट आउट आपको ले देता हूं अगर आपको चाहिए तो। आ, सचिन लॉ की क्लास जो स्टार्ट होगी मैं उसके लिए आपको एग्जैक्ट डेट्स ना फिर कल बता सकता हूँ, आज मेरी जानकारी उस पर नहीं है। आ, करण ये जो आज की क्लास है गूगल ड्राइव पर, ये मेरे ख्याल से दो या तीन घंटे में पहुंच जाएगी, तो आप अपने पास दो तीन घंटे बाद अगर चाहेंगे तो इस क्लास को डाउनलोड करके देख सकते हैं अगर आपकी क्लास मिस हो गई है तो।
आ, हाँ रिया, आप मेरी क्लास देखने के बाद फिर से गूगल ड्राइव पर देखो, कोई दिक्कत नहीं है, कोई लिमिट नहीं है उसके अंदर। यानी आपको अकलमंदी वैसे किसमें है ये बताओ, आपको अकलमंदी किसमें है? गूगल ड्राइव पर क्लास देखने में अकलमंदी है या लाइव क्लास देखने में अकलमंदी है? लाइव क्लास देखो तो तुम्हें गूगल ड्राइव का व्यू भी बचा रह गया तुम्हारा, क्लास पड़ी हुई है, जब चाहिए हो देख लो। ओके, कभी मान लो कभी नहीं सुबह अटेंड कर पाए क्लास, उस दिन गूगल ड्राइव वाली डाउनलोड कर लो, नहीं तो अपने पास सुबह क्लास अटेंड करो, बात खत्म हो गई है। तो लाइव में आपको अच्छा भी लगेगा, माहौल भी ठीक रहता है और आपका व्यू भी सेव होता है। बाकी फिर भी बच्चों की अपनी चॉइस होती है। <clears throat> और इसके अलावा अभी कोई होमवर्क नहीं है अपने पास, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। हिमांशु, आप रिकॉर्डेड लेक्चर्स भी स्टार्ट करने हैं तो कर लो, बाकी इस पर जानकारी मैं आपको कल ज़्यादा अच्छे से दे पाऊंगा। तो <clears throat> बस आज के लिए केवल इतना ही, दस बज गए हैं, आपकी अगली क्लासेस का शेड्यूल आ रहा है, तो आज के लिए इतना ही। See you in the next class tomorrow morning seven o'clock. Bye bye.